हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-05 का ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को स्टडी करने वाले हैं। MHI-05 के अंदर में जितने भी लेसन आते हैं, हर लेसन के अंदर में जो भी टॉपिक है उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ देखेंगे कि प्रीवियस ईयर के जो एग्जाम हुआ था उसके अंदर में कौन सा टॉपिक आपके एग्जाम में आया था और इस साल दिसंबर 2023 में होने वाले एग्जाम के अंदर में कौन सा टॉपिक आपके एग्जाम में आ सकता है। इससे आपका बेनिफिट क्या होगा कि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है और मोस्ट रिपीटेड टॉपिक कौन सा है। ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है एग्जाम के अंदर में। साथ ही साथ इस वीडियो के अंदर में डिस्कस करेंगे कि 10 से 12 दिन रह चुके हैं एग्जाम में, तो क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए एग्जाम के अंदर में पढ़ने की, साथ ही साथ कहाँ से पढ़े, कौन से बुक को प्रेफर करें, IGNOU की बुक से स्टडी करें या कोई बाहर के पब्लिकेशन की बुक को लेकर आए स्टडी करने के लिए, नोट्स कहाँ से मिल सकते हैं आपको IGNOU के, ठीक है, कौन से वीडियो से पढ़े, कहाँ से वीडियोज लें जिससे आपका आसानी से नंबर अच्छे बन सके। साथ ही साथ आंसर राइटिंग किस तरीके से करना चाहिए, ठीक है, क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए, टाइम मैनेजमेंट क्या होना चाहिए, इन सभी पॉइंट्स के बारे में भी हम बीच बीच में बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर में। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले अपने बुक के बारे में हम बात करें तो हमारे बुक का नाम है MHI-05, जिसके अंदर में हम डिस्कस करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था का इतिहास, जो भारत की इकोनॉमी है उसकी हिस्ट्री किस प्रकार की है उसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। आज के समय में हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, ठीक है, उनका सपना है कि भारत की इकोनॉमी 5 ट्रिलियन डॉलर की बने। ठीक है, ये आप सभी ने कई बार न्यूज में सुना होगा कि 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बने, इसके लिए वो प्रधानमंत्री कोशिश कर रहे हैं और 2024 तक हो जाएगा ये भी उम्मीद है, क्योंकि अभी जो अपना अर्थव्यवस्था देखोगे तो 4 ट्रिलियन डॉलर की पहुंच चुकी है ऑलरेडी, जो थर्ड नंबर की वर्ल्ड के अंदर में थर्ड नंबर की इकोनॉमी के तौर पे भारतीय अर्थव्यवस्था आती है। अब मेरा आज के संदर्भ में बात करने का नहीं है कि हमारा फ्यूचर क्या है या क्या चीज़ है, उसके संदर्भ में इस बुक में बात करने के लिए नहीं है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास किस प्रकार का रहा और उस समय से धीरे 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 कैसे ग्रो करता चला गया। आज हम 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनने का सपना देख रहे हैं, अर्थव्यवस्था बनने की सपना देख रहे हैं। क्या स्टार्टिंग में भी सपना था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। समय के साथ किस तरीके से हम ग्रो किए, किस तरह से हमारा विकास का सफर रहा, क्या-क्या परिवर्तन हुआ हमारी अर्थव्यवस्था के अंदर में, किस विचारधारा का, किस व्यक्ति का, किस तरीके से किस समुदाय का रोल रहा, इसके बारे में इसमें हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है अपने देश को जानने के लिए, अपनी इकोनॉमी को जानने के लिए। आज जो हमारी इकोनॉमी है, जो इकोनॉमी की स्थिति है हमारे भारत की, जो हम थर्ड नंबर पे आते हैं वर्ल्ड के अंदर में, तो कैसे बना ये आपको इस बुक्स में समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस बुक के अंदर में हम ऑलमोस्ट 90 से ज्यादा टॉपिक को देखने वाले हैं, जिसमें से आपको मैं बताऊंगा कि कौन सा टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, कौन सा टॉपिक मोस्ट रिपीटेड टॉपिक होने वाला है आपके एग्जाम के लिए। तो चलिए वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम लेसन्स में बात करने वाले हैं, लेसन नंबर 1 2 3 4। यहाँ पे यूनिट में हम बात नहीं करेंगे, जितने भी यूनिट है उनको हमने सबने लेसन में कन्वर्ट कर दिया है। ऑलमोस्ट आपका 39 यहाँ पे लेसन आपको इस बुक के अंदर में देखने के लिए मिलने वाला है। तो पहला लेसन आता है जिसका नाम है पूर्व औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था का इतिहास लेखन।
प्राचीन काल। अब यहाँ पे देखो पूर्व औपनिवेशिक का मतलब क्या होता है। देखो औपनिवेशिक काल मतलब क्या, हमारा गुलामी का दौर, जहां से ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे भारत के अंदर में आती है और भारत को गुलाम बनाकर रखती है और ऑलमोस्ट 200 सालों तक हमें गुलाम बनाकर रखती है, अपने कंट्रोल में रखती है और अपने हिसाब से हमें रेगुलेट करती है, हमारे कंट्री को रेगुलेट करती है। पर पूर्व लगने का मतलब क्या हुआ कि उपनिवेशिक काल से पहले का इतिहास लेखन किस प्रकार का रहा, ठीक है, अर्थव्यवस्था को लेकर किस तरीके से लिखा गया, क्या चीज थी हमारी अर्थव्यवस्था, इसके बारे में बात की जाती है। अब देखो यहाँ पे ना इतिहास लेखन एक अलग टॉपिक है और अर्थव्यवस्था का इतिहास एक अलग टॉपिक है। पर अर्थव्यवस्था के बारे में हमें पता कैसे चलेगा, तो इतिहास लेखन से ही पता चलेगा, जो लिखा गया है उसी समय पता चलेगा कि इस तरीके से ये चीजें थी। तो यहाँ पे क्वेश्चन इस चैप्टर के अंदर में बनकर आता है कि प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास क्या है, ठीक है, भारत के जो आर्थिक इतिहास है, इकोनॉमी का हिस्ट्री है, वो किस प्रकार का है, क्या माना जाता है, किस राजवंश का किस तरह से रहा, इसके बारे में आपको डिटेल में बताना होता है कि ये चीजें इस तरीके से यहाँ पे विकसित हुई, ये चीज इस तरीके से चली, यहाँ पे ये आपको बताना होता है। अब देखो यहाँ पे आर्थिक इतिहास लेखन के बारे में बात करूँ तो आपने आपकी बुक है सेकेंड ईयर के अंदर में हिस्टोग्राफी इतिहास लेखन का, जिसके अंदर में हम बात करते हैं कि इतिहास लेखन लिखा कैसे जाता है। तो हर एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है हर एक टॉपिक का, ठीक है। अगर आप आर्थिक इतिहास लिख रहे हो तो उसका एक तरीका होगा कि इस तरीके से इन चीजों को लेकर चलना है, ये चीजें एक्सप्लेन करनी है। सेम उसी तरह से अगर कोई पॉलिटिकल हिस्ट्री लिख रहा है तो पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर में क्या चीजें आएंगी, किस तरीके से एक्सप्लेन करना है, लिखने का तरीका क्या होगा, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं उस बुक के अंदर में। तो यहाँ पे बात किया जाता है कि जो उपनिवेशिक काल से पहले है, जो भी इतिहासकार उस समय रहे, जो भी राजा महाराजा रहे, उनके द्वारा जो भी हिस्ट्री लिखी गई होगी, इतिहास लेखन करवाया गया होगा, वो किस प्रकार का है, भारतीय अर्थव्यवस्था को लेकर आर्थिक इतिहास किस प्रकार का है, भारत की स्थिति किस प्रकार की रही होगी आर्थिक क्षेत्र के अंदर में, ये यहाँ पे बताना होता है। तो पहला टॉपिक यहाँ पे बनकर आता है प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास लेखन के बारे में। टॉपिक सही है, कई बार एग्जाम में देखा भी जाता है, बट कुछ खास नहीं रहता। बट मैं ये आपको सजेस्ट दूंगा करूंगा कि जितने भी मैं टॉपिक इसमें बता रहा हूँ ना, सभी को आपको रफली पढ़ के चलना है। जो टॉपिक इंपॉर्टेंट मैं बताऊं उसको थोड़ा ज्यादा अच्छे से टाइम देना है, बट रफली सभी को टाइम दोगे तो बेनिफिट ये रहेगा कि आपके माइंड में चीजें रहेंगी, आप उसको एक्सप्लेन कर पाओगे, उसको समझ पाओगे, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा टाइम देने की कोशिश करना, क्योंकि ऑलमोस्ट आपके दस से बारह दिन है, ईजिली आप इसको कर सकते हो। और इस बार का एग्जाम में बेनिफिट क्या है आपका कि आपको गैप भी मिलने वाला है एग्जाम के अंदर में, नहीं तो लास्ट ईयर जो एग्जाम हुआ था जून दो हज़ार तेईस में, उसमें लगातार एक दो तीन चार ऐसे करके लगातार एग्जाम थे जिसमें कोई गैप नहीं मिला था, कोई तैयारी का ऑप्शन नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या समझ में आता है कि यहाँ पे ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहेगा प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास लेखन के बारे में। दूसरा टॉपिक आता है हमारा, दूसरा चैप्टर जो आता है पूर्व औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था का इतिहास लेखन मध्यकाल के अंदर में। देखो अब यहाँ पे ना जो पूरा जो औपनिवेशिक काल है, ठीक है, उसको हम तीन पार्ट में बांट देते हैं, ठीक है। प्राचीन काल जो एकदम औपनिवेशिक दौर से शुरू होने से एकदम स्टार्टिंग का जो टाइम पीरियड था ना प्राचीन काल, उसके बारे में हमने डिस्कस किया।
उसके बाद जो दूसरा टाइम पीरियड आया यहाँ पे, हम जिसको मध्यकाल के तौर पे देखते हैं, मिडाइवल टाइम पीरियड के और तौर पे देखते हैं कि मिडाइवल टाइम पीरियड है क्या, तो मध्यकाल के अंदर में नई नई दृष्टिकोण, विचारधाराएं उत्पन्न हो चुकी थी, समाज के अंदर में नई नई विचारधाराएं थी और उसके बेसिस पे अलग अलग आइडियोलॉजीज रखी जा रही थी कि इस वाली विचारधारा का मानना था कि हमारी अर्थव्यवस्था इस प्रकार की है, इस वाली विचारधारा का मानना था कि हमारी अर्थव्यवस्था इस प्रकार की है। तो अलग अलग तरीके से यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले मेन चीज क्या था, ये जितनी भी विचारधारा मैं बता रहा हूं आपको, राष्ट्रवादी हो गया, मार्क्सवादी हो गया, संशोधनवादी हो गया, ये सभी क्या है, एक ही इतिहास को हिस्ट्री कर रहे हैं, ठीक है, भारतीय इकोनॉमी को स्टडी कर रहे हैं और उनके संदर्भ में भारतीय इकोनॉमी किस प्रकार की है ये बताया गया, ठीक है, ये चीजें यहाँ पे समझ के चलनी है। तो यहाँ पे क्वेश्चन, ये वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट है और ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। इसमें क्वेश्चन बनकर आ जाता है कि मध्यकालीन भारतीय अर्थव्यवस्था के विभिन्न दृष्टिकोणों को समझाइए। जो बीच का टाइम पीरियड था ना, मिडाइवल टाइम पीरियड था, उस टाइम पीरियड के अंदर में भारतीय अर्थव्यवस्था के विभिन्न दृष्टिकोण क्या थे, भारत की इकोनॉमी को लेकर, ठीक है, अर्थव्यवस्था को लेकर किस तरह की धारणा बनी हुई थी लोगों के अंदर में, क्या विचारधारा था, उसको बताइए। तो प्रमुख तौर पे तीन विचारधारा यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, जिसके अंदर में पहली विचारधारा आती है राष्ट्रवाद की विचारधारा, दूसरी विचारधारा आती है मार्क्सवादी विचारधारा, तीसरी विचारधारा आती है संशोधनवादी दृष्टिकोण या विचारधारा बोल सकते हो, जो उन्नीस सौ तिरासी के अंदर में क्रिश वैली के द्वारा दिया गया था। अब देखो राष्ट्रवादी क्या मानते थे कि अपना देश सर्वोपरि है, सर्वप्रमुख है, ठीक है, सबसे ऊंचा है, ये मान के चलते थे, सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा कंट्री, ठीक है, ये देख के चलते थे। मतलब वहां पे जो राष्ट्र की जो भावना होती थी ना, वो सर्वोपरि माना जाता था, सबसे ऊपर अपनी राष्ट्र की भावना को लेकर चलते थे। तो सेम मार्क्सवादी ने क्या कहा इस संदर्भ में, संशोधनवादियों के द्वारा में क्या कहा गया, इसको आपको एक्सप्लेन करके चलना होता है। इस टॉपिक के अंदर में दो तरह से क्वेश्चन बनकर आता है। नॉर्मली क्वेश्चन ये देखा जाता है, इसको आप मार्क कर सकते हो इंपॉर्टेंट के श्रेणी में। इसके अंदर में नॉर्मली ये देखा जाता है कि डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया कि अर्थव्यवस्था के विभिन्न दृष्टिकोणों को बताइए, जिसमें आपने तीनों को एक्सप्लेन कर दिया कि राष्ट्रवादी ये है, मार्क्सवादी ये है, संशोधनवादी ये है। पर कई बार क्या होता है कि पर्टिकुलर एक टॉपिक को उठाकर बताया जाता है कि मध्यकालीन भारतीय अर्थव्यवस्था के राष्ट्रवादी दृष्टिकोण को बताइए या मार्क्सवादी दृष्टिकोण को बताइए, तो आपको उसके बारे में भी यहाँ पे समझ में रहना, समझ रहना चाहिए, मतलब नॉलेज होना चाहिए, जिससे आप टॉपिक को वहां पे एक्सप्लेन कर पाओ, ठीक है, समझ में आता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था का इतिहास लेखन। अब देखो यहाँ पे औपनिवेशिक काल स्टार्ट हो चुका है। दो चैप्टर हमने पढ़ा जहां पे प्राचीन काल के बारे में बात किया और मध्यकाल के बारे में बात किया। अब यहाँ पे औपनिवेशिक काल स्टार्ट हो गया है। अब औपनिवेशिक काल के दौरान में क्या क्या टॉपिक्स हैं यहाँ पे, इसको देखें तो यहाँ पे आता है कि औपनिवेशिक काल का इतिहास लेखन विभिन्न दृष्टिकोण। सेम क्वेश्चन है, ऊपर वाले क्वेश्चन और नीचे वाला क्वेश्चन सेम है कि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि औपनिवेशिक काल से पहले पूर्व औपनिवेशिक काल का जो मध्यकालीन अर्थव्यवस्था था ना, उसके बारे में हमने बात किया, और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि औपनिवेशिक काल का इतिहास लेखन, कि औपनिवेशिक काल स्टार्ट हो चुका है, गुलामी का दौर स्टार्ट हो चुका है। अब उस दौरान पे भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार का था उसका इतिहास बताओ, ठीक है। तो किस तरीके से क्या अलग अलग दृष्टिकोण थे, तो जो उपनिवेशवाद को सपोर्ट कर रहे थे तो उनका नाम माना गया औपनिवेशिक दृष्टिकोण।
ठीक है, जो राष्ट्र को सपोर्ट कर रहे थे वो राष्ट्रवादी दृष्टिकोण, मार्क्सवादी विचारधारा का जो समर्थन रखते थे, जिनका मार्क्सवादी विचारधारा से मेल जोल था, वो मार्क्सवादी दृष्टिकोण। उदारवादी, जो उदारवादी विचारधारा से रखते थे वो उदारवादी दृष्टिकोण। और उदारवादी विचारधारा के अंदर में ही एक अपडेटेड वर्जन जिसको हम नव उदारवादी विचारधारा बोलते हैं, अगर वो उससे संपर्क रखते थे या उसके उनकी विचारधारा मिलती थी तो ये इस दृष्टिकोण का हम बात करते हैं। ठीक है, तो ये टोटल यहाँ पे एक दो तीन चार, चार अलग अलग तरह की विचारधाराएं आती हैं। चारों विचारधाराओं को आपको इसके अंदर में एक्सप्लेन करना होता है कि भैया उपनिवेशवादी जो उप, उपनिवेशिक इतिहास लेखन किस प्रकार का रहेगा भारतीय अर्थव्यवस्था का, तो उसके अंदर में चारों विचारधारा को आप एक्सप्लेन कर सकते हो। उपनिवेशवादी जो विचारधारा था ना, दृष्टिकोण था, वो कहीं ना कहीं उपनिवेशवाद के पक्ष में खड़ा था कि देखो वो अपने आप को डिफेंड कर रहा था कि हम सही है, इस तरह से इस तरह से होता चीजें, ये ऐसा है, ये चीजें, तो अपने आप को डिफेंड करते हुए हमें देखने के लिए मिल जाता है। राष्ट्रवाद राष्ट्र को डिफेंड करते हुए मिलता है, उपनिवेशवाद का विरोध करता है। सेम मार्क्सवाद मार्क्सवाद की विचारधाराओं को लोगों तक पहुंचाता है कि हमारे हिसाब से इस तरह की अर्थव्यवस्था रही होगी उपनिवेशिक काल के दौरान में। ठीक है, समझ में आता है। इसी चैप्टर के अंदर में एक और टॉपिक आता है कि कृषि का वाणिज्यीकरण। ठीक है, किस तरह से कृषि का वाणिज्यीकरण हुआ। पहले जो लोग होते थे ना, स्टार्टिंग में अगर आप लोग देखोगे तो पहले लोग अपने लिए सिर्फ भोजन का पैदावार करते थे, जो भी कृषि किया अपने लिए किया। ठीक है, धीरे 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 जैसे जैसे उनका ना समझ हुआ खेती के बारे में कि अच्छा खेती इस तरीके से होती है, पैदावार इस तरीके से होता है, पैदावार को हम इस तरीके से बढ़ा सकते हैं, तो उन्होंने धीरे धीरे इसको बेचने के लिए भी करना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, बेचने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए भी, इसका व्यापार करने के लिए भी इसका पैदावार करना स्टार्ट किया। तो किस तरह से कृषि का वाणिज्यीकरण हुआ इसके बारे में यहाँ पे आपको बताना होता है। ठीक है, तो इस चैप्टर के अंदर में भी ये जो टॉपिक है ना आपका, ये वाला टॉपिक, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। इस वाले टॉपिक के अंदर में से या ये वाले टॉपिक सेकंड और थर्ड चैप्टर के अंदर में से कोई एक टॉपिक आपके एग्जाम में आता है, क्योंकि दोनों टॉपिक सिमिलर है। दोनों टॉपिक के अंदर में बस हम बात करते हैं एक अलग अलग टाइम पीरियड के बारे में कि एक टाइम पीरियड उपनिवेश काल के शुरू होने से पहले का और एक टाइम पीरियड उपनिवेश काल के शुरू होने के बाद का, तो दोनों में से कोई ना एक चैप्टर, एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनकर आ जाएगा। ठीक है, टोटल दस क्वेश्चन आते हैं, दस में से आपको पांच करने होते हैं। तो अगर सही से तैयारी करके जा रहे हो, अगर मैं नब्बे टॉपिक बता रहा हूँ तो नब्बे टॉपिक में से आराम से आपके दस क्वेश्चन फंसने हैं, क्योंकि पूरा बुक को पूरे बुक में से लिया गया है सारे टॉपिक्स। साथ ही साथ अगर ये बात करूँ कि कहाँ से मैंने टॉपिक्स उठाए, तो हमने क्या किया कि सबसे पहले जो आपकी IGNOU की बुक है उसको स्टडी किया है कि कहाँ कहाँ से क्या टॉपिक बन सकता है। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर थे उनको हमने स्टडी किया, और The E nub के ऊपर में आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर ऑलरेडी सॉल्व है फाइव ईयर के। तो अगर आप MA History की तैयारी करो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो मैं सजेस्ट ये करूंगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो जरूर देखें। हर सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट के अंदर में आपको लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो मिल जाएगा।
ठीक है, MHI05 का दो पार्ट में प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर का वीडियो मिल जाएगा। उससे आपका बेनिफिट क्या होगा कि आप अच्छे से तैयारी कर पाओगे प्रीवियस ईयर के वीडियो से। प्रीवियस ईयर के वीडियो के अंदर में आपको एक आइडिया मिलेगा मोस्ट रिपीटेड टॉपिक का, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक का, और पाँच साल के अंदर में किस तरह से क्वेश्चन पेपर का पैटर्न चेंज हो रहा है, क्वेश्चन का पैटर्न चेंज हो रहा है, ठीक है, क्वेश्चन क्या पूछना चाहता है ये भी आपको समझ में आएगा, जो सबसे बड़ा एक मास्टर स्ट्रोक आप सभी स्टूडेंट्स के लिए रहने वाला है। और पाँच साल अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो देख रहे हो ना, तो आपका बेनिफिट ये है कि आपका 90% जो सिलेबस है ना ऑलमोस्ट आप एक वीडियो के अंदर में कवर कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और डिटेल में समझते हैं। जो भी स्टूडेंट देखना चाहते हैं प्रीवियस ईयर की वीडियो को, तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। हर सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट के अंदर में आपको आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, वहां से उस वीडियो को देखिए, बहुत ज़्यादा यूजफुल आप सभी स्टूडेंट्स के लिए रहने वाला है। आगे मैं अब डिस्कस करूँ तो यहाँ पे चैप्टर नंबर फोर, जहाँ पे हम बात करते हैं पर्यावरण क्षेत्र और भारत का आर्थिक इतिहास के बारे में। तो भारत का आर्थिक इतिहास किस प्रकार का है, ठीक है, आर्थिक इतिहास पर्यावरण क्षेत्र को लेकर, तो यहाँ पे भारतीय उपमहाद्वीप का कृषि प्रवेश के बारे में हम बात करते हैं। जो भारतीय उपमहाद्वीप क्षेत्र है उसके अंदर में कृषि का परिवेश किस प्रकार से रहा। देखो, अब मानव का उद्भव हुआ, मानव के उद्भव के साथ में ऐसा तो था नहीं वो डायरेक्ट कृषि करने लगा, तो धीरे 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 कृषि के अंदर में किस तरह से विकास हुआ, ठीक है, जैसे जैसे औजारों में परिवर्तन हुआ उस तरीके से कृषि के परिवेश में भी हमें परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे भारतीय उपमहाद्वीप क्षेत्र के अंदर में कृषि का परिवेश किस प्रकार का है, कृषि के अंदर में परिवर्तन किस प्रकार से हो रहा था, इसके बारे में यहाँ पे आपको बताना है। ठीक है, अलग अलग इतिहासकारों का क्या मानना है, किस तरह की विचारधारा रही, तो इसको लेकर हम चलेंगे। कुछ खास टॉपिक नहीं रहता है, बट फिर भी एक आपको स्टडी करके चलना है। चैप्टर नंबर फाइव, जहां पे हम बात करते हैं कृषि उद्भव, पशुपालन, शिल्प उत्पादन और नगरीकरण तक हड़प्पा सभ्यता। अब हड़प्पा सभ्यता भी भारतीय इतिहास के अंदर में एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। स्टार्टिंग में तो हमने पढ़ लिया ना कि किस तरह से उपनिवेशवाद का दौर रहा, क्या चीजें रही, ठीक है, आगे की हिस्ट्री क्या है। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पीछे चलते हैं, जहां पे हम बात करेंगे हड़प्पा के दौर के बारे में। और हड़प्पा के दौर के बारे में जब हम बात करते हैं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में बात करते हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बनकर आता है हड़प्पाई नगर की प्रमुख विशेषता। जो हड़प्पा के नगर थे ना, उनकी प्रमुख विशेषता किस प्रकार की है, क्या चीजें थी, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। तो हड़प्पा के प्रमुख नगरों की विशेषता तो मैंने कई बार आपको करवा रखा है, वो आप डिटेल में बता सकते हो कि दुर्ग और निचला शहर किस तरह से विभाजित थे, स्नानागार का निर्माण किस प्रकार से करवाया गया था, स्नानागार की क्या खासियत होती थी, गलियों का निर्माण किस प्रकार से करवाया जाता था, जो घर मकान बनाए जाते थे उनका क्या बनाने का संदर्भ होता था, किस तरीके से बनाया जाता था, इन सभी के बारे में प्रमुख विशेषताएं जो है हड़प्पा नगर की, वो आप डिफाइन कर सकते हो। इसी चैप्टर के अंदर में एक और टॉपिक आता है आपका, जो आता है कृषि उद्भव के बारे में कि कृषि का उद्भव किस प्रकार से हुआ, ठीक है, कृषि का विस्तार किस प्रकार से हुआ, किस तरह से जन्म हुआ कृषि का, ये बता सकते हो। और हड़प्पा के जो स्थल थे वहां पर कृषि को लेकर किस प्रकार के साक्ष्य मिले, प्रमाण मिले, ये भी आप बता सकते हो। ठीक है, शिल्प उत्पादन मतलब देखो यहाँ पे ना हड़प्पा नगर ऐसा नहीं था डायरेक्ट बस गया, आदि मानव आए और डायरेक्ट हड़प्पा नगर बसा दिया, ऐसा नहीं था। जब मानव का विकास होना आरंभ हुआ और जो आज का आधुनिक मानव है जिसको हम होमो सेपियंस सेपियंस बोलते हैं, तो धीरे धीरे जब मानव होमो सेपियंस सेपियंस की ओर बढ़ता जा रहा था, बनता जा रहा था, तो उन्होंने सबसे पहले तो शिकार और संग्रहण के जरिए ही अपना जीवन व्यापन करना स्टार्ट किया। धीरे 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 उन्होंने शिकार संग्रहण से क्या मतलब पशुपालन और कृषि की ओर बढ़ने लगे, अग्रसर होने लगे। जब वो पशुपालन से कृषि की ओर अग्रसर हुए धीरे धीरे समय के साथ में, ऐसा नहीं था कि एक दिन में परिवर्तन हो गया सारा कुछ, इनके लिए एक लंबा परिवर्तन का दौर रहा। एक लंबे परिवर्तन के साथ में ना ये यहाँ पे हमें परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। तो अब इस परिवर्तन के साथ में क्या होता है, धीरे धीरे वो नगर का विकास करते हैं। तो किस तरीके से कृषि का उद्भव हुआ, कृषि के उद्भव के साथ साथ में पशुपालन का विकास किस प्रकार से हुआ, शिल्प उत्पादन केंद्रों का निर्माण किस प्रकार से करवाया गया और नगरीकरण की शुरुआत किस प्रकार से हुई, हड़प्पा नगर किस तरह से बना, इसके अंदर में एक प्रॉपर शैली है, प्रॉपर एक पैटर्न है, इसको आपको यहाँ पे समझाने के लिए आ जाता है कई बार। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक ये वाला रहता है, हड़प्पा नगर की प्रमुख विशेषताएं आपने कई बार पढ़ रखी है, तो ईजी टॉपिक है, इसको इजीली कर सकते हो, इसको स्टार यहाँ पे हम लेके चल सकते हैं। ठीक है, चैप्टर नंबर सिक्स जहां पे हम बात करते हैं उपमहाद्वीपीय कृषक और पशुपालक समुदाय के प्रारंभ में एक हज़ार से लेकर मध्य पुरातात्विक और भौगोलिक अध्ययन। देखो जो उपमहाद्वीप क्षेत्र के अंदर में कृषक और पशुपालन समुदाय थे आरंभ के अंदर में स्टार्टिंग से लेकर एक हज़ार तक का जो अगर ईसा पूर्व का टाइम पीरियड देखोगे, एकदम जीरो से लेकर एक हज़ार तक का जो टाइम पीरियड है उसके दौरान के अंदर में किस प्रकार का कृषक और पशुपालन समुदाय रहा, ठीक है, वो किस तरह से विकास किया उसका, उसको अध्ययन करने का स्रोत क्या है, किस तरीके से हम उसके बारे में स्टडी करते हैं, तो ये चीज़ यहाँ पे आता है, उसके बारे में हमें बताना है। जो जीरो से लेकर एक हज़ार के बीच में जो कृषक और पशुपालक रहे उसके बारे में जो मैं अभी बता रहा था कि यार जैसे आधुनिक मानव का जो जन्म हुआ होमोसेपियंस सेपियंस का, तो जन्म होते ऐसा नहीं था कि वो डायरेक्ट कंप्यूटर पर बैठ गया या जोमेटो ऑर्डर किया, फोन के अंदर में इंस्टॉल किया और जोमेटो पर खाना ऑर्डर कर दिया, ऐसा नहीं था ना। उसने क्या किया, स्टार्टिंग के अंदर में शिकार करना आरंभ किया। शिकार भी ऐसा नहीं था कि किसी भी जानवर को मार ले रहा है। शिकार करने के लिए सबसे पहले तो भैया तुम्हें औजार लाना पड़ेगा ना, कुछ ना कुछ हथियार बनाना पड़ेगा ना। अब हथियार बनाने के लिए भी समय चाहिए होगा आपको, धीरे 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 समय के साथ में आपको नॉलेज चाहिए होगा कि किस तरह का हथियार की जरूरत है। ठीक है, तो स्टार्टिंग में वो भूख से निपटने के लिए छोटे जानवरों का शिकार किया, जो जिन जानवरों का शिकार करना आसान होता था। फिर समय के साथ में परिवर्तन देखा जाता है, उसके अंदर में औजारों के अंदर में परिवर्तन देखा जाता है, फिर जाकर वो बड़े जानवरों का शिकार करते हैं। और संग्रहण के लिए भी क्या आपको नॉलेज होना चाहिए ना कि किस चीज को संग्रहण किया जाए, किस फल को आप इकट्ठा करोगे, किस फल को खा सकते हो, इसके बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो समय के साथ में उसके अंदर उसके बल लेकर भी नॉलेज उनको आई होगी, जिसके बाद उन्होंने उसको कंदमूल के फल खाना स्टार्ट किया होगा। ठीक है, तो किस तरीके से वो परिवर्तन का दौर रहा ना, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पे हम छठे चैप्टर के अंदर में दो टॉपिक के बारे में बात करते हैं। पहला टॉपिक आता है आपका भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर में जो आरंभिक कृषि और पशुपालन समुदाय का विकास हुआ वो किस प्रकार से हुआ। ठीक है, किस तरीके से कृषि का विकास और पशुपालन का समुदाय का विकास हुआ ये बताना है। वो सेम जो चक्र में बता रहा हूँ ना आपको, वही यहाँ पे एक्सप्लेन करना होता है कि किस तरीके से कृषि का विकास हुआ होगा, समय के साथ में किस तरीके से परिवर्तन हुआ होगा। पशुपालन समुदाय के विकास की बात की जाए तो अब ऐसा नहीं था कि जैसे मान लो सभी लोग संग्रहक और शिकारी के तौर पर ही जीवन व्यतीत करना चाहते हैं। समय के साथ में भोजन भी खत्म होगा, एक जगह से दूसरी जगह आप पलायन भी करोगे। जब आप एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो तो अपने आप को सेफ रखने के लिए या भोजन की तलाश इजी हो सके, इसके लिए उन्होंने क्या किया, कुत्ते जैसे जानवरों को पालतू बनाना स्टार्ट किया। कुत्ते का कुत्ते का बेनिफिट क्या होता था कि उसके लिए कोई भोजन का अलग से इंतजाम नहीं करना पड़ता था, जो भी मानव का बचा खुचा वेस्ट होता था उसको वो खा के रह जाता था। साथ ही साथ कुत्ते सुअर जैसे जानवरों को पालतू बनाया। समय के साथ में भेड़ बकरी जैसे पशु को पालतू बनाना स्टार्ट किया, क्योंकि भेड़ बकरू बकरी का फायदा क्या होता था कि भेड़ बकरी क्या है कि उनके लिए भी कोई भोजन का अलग से इंतजाम नहीं करना आपको, वो जो आसपास का इन्वायरमेंट है उससे वो अपना जीवन यापन कर सकते थे, जिससे एक प्लस पॉइंट के तौर पे देखा गया और उसका स्टार्ट किया गया। ठीक है, समझ में आता है। और भेड़ बकरी के साथ में जब समय के साथ में आगे बढ़ते हैं, फिर एक जगह स्थित होते हैं, फिर कृषि करना स्टार्ट करते हैं, तो कृषि किस तरह से स्टार्ट हुआ, फिर गाय भैंस किस तरह से पालतू बनाया जाने लगा, ठीक है, ये सारी चीजें की जाती हैं। भेड़ को भी पालतू बनाने का मेन रीजन क्या होता था कि वो आसपास के इन्वायरमेंट से खा पी लिए और जरूरत पड़ने पे मनुष्य को अगर कभी जरूरत पड़ा तो वो भेड़ का भी सेवन कर सकते थे, बकरी का भी सेवन कर सकते थे, मारकर उसके मांस को खा सकते थे, बेचकर विनिमय प्रथा के तौर पे जो भी किसानी समुदाय होते थे आसपास के अंदर में जहां पे भी वो ट्रेवल कर रहे हैं तो उनसे कुछ ले सकते थे, अनाज ले सकते थे, उसके बदले में मांस दे सकते थे, तो ये सारी चीजें भी की जाती थी। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे एक अगला टॉपिक आता है चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर में, नवपाषाण और ताम्र पाषाण के अंदर में जो इन संस्कृतियों के अंदर में मुखिया तंत्र व्यवस्था किस प्रकार का है, मुखिया तंत्र होता क्या है, किस तरीके से एक लीडरशिप जो पूरी वो चीजें हैं मुखिया तंत्र व्यवस्था के अंदर में किस तरीके से चलती है, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। ये जो मुखिया तंत्र का टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कई बार आपको टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में मुखिया तंत्र का टॉपिक आपके एग्जाम के अंदर में दिख जाएगा कि मुखिया तंत्र होता क्या है। ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला टॉपिक भी आपको लेके चलना है। और जो ऊपर मैंने बताया ना कि आरंभिक कृषि और पशुपालन विकास का, ये वाला टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर पढ़िएगा, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। चैप्टर नंबर सेवन जहां पे हम बात करते हैं कुछ आरंभिक राज्यों की अर्थव्यवस्था, तुलनात्मक संरचना, मौर्य, कुषाण और सातवाहन गुप्त वंश के बारे में। इस टॉपिक के अंदर में कुछ खास तो नहीं रहता है, बट एक टॉपिक यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है, सबसे मेन कई बार क्वेश्चन बनकर आ जाता है जूनागढ़ प्रस्ति के बारे में, ठीक है, कि जूनागढ़ से, जूनागढ़ के अंदर में हमें कुछ प्रस्तियां मिली, ठीक है, कुछ अभिलेख मिले, साक्ष्य मिले, प्रमाण मिले, जिसके अंदर में हमें पता चलता है कि इतिहास किस प्रकार का रहा होगा पहले का, ठीक है। तो जूनागढ़ प्रस्ति के अंदर में हमें क्या पता चलता है, क्या जानकारी मिलता है जूनागढ़ की प्रस्ति से हमें, तो वहां पे हमें जानकारी मिलती है कृषि अर्थव्यवस्था के बारे में कि कृषि अर्थव्यवस्था किस प्रकार की रही होगी, कृषि अर्थव्यवस्था का विकास किस प्रकार से हुआ होगा, कृषि अर्थव्यवस्था के अंदर में परिवर्तन का दौर किस प्रकार से चला होगा, इसके बारे में हमें इसके इससे नॉलेज मिलता है। तो ये आपको बना बताना है जूनागढ़ प्रस्ति को लेकर, ठीक है, समझ में आता है। चलिए अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर एट। यहाँ पे चैप्टर नंबर सेवन के अंदर में कुछ टॉपिक और भी है, जैसे आप देखोगे तो एक टॉपिक आपको मिल जाता है यूनानी, रोमन और चीनी जो यात्री थे उनके यात्रा वृत्तांत को लेकर, ठीक है। यूनानी और चीनी जो लोग थे, जो यात्री आए थे, उनका यात्रा वृत्तांत के अंदर में किस प्रकार का जिक्र है, अर्थव्यवस्था को लेकर क्या तुलना की गई है, मौर्य, कुषाण और सातवाहन गुप्त वंश के बारे में क्या बताया गया है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है। तीन सौ से लेकर छह सौ ईसा के बीच में ये जो पूरा टाइम पीरियड था, इस टाइम पीरियड के अंदर में क्या चीजें की गई, ये यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आ जाता है। साथ ही साथ एक क्वेश्चन आता है कि अशोक के अभिलेखों के अंदर में किस तरह की जानकारी हमें मिलती है। तो ये कुछ चीजें रहती है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो इस वाले चैप्टर के अंदर में देखने को मिल जाता है। पर जो ये टॉपिक है ना जूनागढ़ प्रस्ति का, ये कई बार आपके एग्जाम में पहले भी आ चुका है। अगर आप पीछे के क्वेश्चन पर कोई स्टडी करोगे तो आपको समझ में आएगा कि पीछे भी आया है तो आगे भी आने के चांसेस रह सकते हैं, या टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन में आ सकता है, तो दस नंबर के लिए तो आप इसको भी स्टडी करके चल सकते हो, ठीक है। चैप्टर नंबर एट, जहां पे हम बात करते हैं व्यापार के स्वरूप के बारे में, शहरीकरण, आपसी संबंध के बारे में। उत्तर भारत का लगभग 600 ईसा से लेकर 300 ईसा तक का जो पूरा टाइम पीरियड है, इस वाले चैप्टर के अंदर हम कवर करने वाले हैं। देखो MHI-05 की बुक की स्पेशलिटी क्या है कि ये बुक थोड़ी लेंथी है, इसमें बहुत सारे बच्चों का बैक आता है, नंबर कम आते हैं, फेल होते हैं। इसका सबसे बड़ा रीजन यही है कि बहुत लंबा टाइम पीरियड को कवर करता है, लेंथी बुक है, एक लंबे टाइम पीरियड को कवर करते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है इसका कि इसके अंदर से जो भी क्वेश्चन बनता है ना ऑलमोस्ट सिमिलर रहता है, ज़्यादा डिफरेंस एक क्वेश्चन से दूसरे क्वेश्चन के साथ में नहीं देखा जाता है। बट एक प्लस पॉइंट भी है, माइनस पॉइंट भी है। सिमिलर रहने के कारण से क्या है कि आंसर में ज़्यादा परिवर्तन नहीं होता है, तो आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर कहीं भी लिख रहे हो ना तो कोई दिक्कत नहीं रहेगा, उन्नीस बीस का फर्क रहता है। बट एक पैटर्न होता है कि स्टूडेंट का माइंडसेट होना चाहिए कि क्या पूछ रहा है और क्या बता रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि किसी क्वेश्चन में पूछा आम था, वहां पे इमली बता कर आ रहे हो, ये गलत हो जाता है। क्वेश्चन का क्वेश्चन का आंसर सेम रहने का मतलब ये रहता है ना कि उसी पैटर्न को फॉलो अप किया जा रहा है, पैटर्न चेंज नहीं हो रहा। ठीक है, जैसे आप मान लो मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ रहे हो तो मौर्य साम्राज्य का विस्तार की नीति किस प्रकार से रही होगी, राज्य को कैसे चलाया गया होगा, ये तो ठीक है उसके बारे में पढ़ा। उसके बाद अगर आप मान लो चीन के शासक के बारे में पढ़ रहे हो तो दोनों का चलाने का तरीका अलग रहा होगा ना, एक पैटर्न में परिवर्तन देखने के लिए मिलता है।
पर वहीं पर अगर आप बात करो मौर्य साम्राज्य के अंदर में चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बात किया कि किस तरह से उन्होंने चलाया, फिर अशोक के बारे में बात किया, फिर उनके जो बेटे रहे होंगे बिंदुसार बाकी सारे उनके बारे में बात करते हो, तो उस पैटर्न के अंदर में ज्यादा चेंज नहीं होगा, एक सेम पैटर्न को फॉलो किया जाएगा, थोड़ा बहुत परिवर्तन के साथ में आगे बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, समझ में आता है। जैसे ये ये नॉर्मल एक एग्जांपल था जिससे आपको समझ में आ सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से चीजें रहती है। तो इस बुक का एक दूसरा प्लस पॉइंट भी है कि सेम पैटर्न अगर कोई आंसर का रहता है तो ईजी रहता है लिखना, सेम पैटर्न क्वेश्चन का रहता है तो समझने में दिक्कत होता है क्योंकि आपको पता ही नहीं चलेगा इस वाले में लिखना क्या है। तो एक अच्छे स्टूडेंट हो, अच्छे से तैयारी दे रहे हो, अच्छे से टाइम कर रहे हो, टाइम दे रहे हो, तो आप इजीली समझ सकते हो कि इसके अंदर में क्या आंसर एक्सप्लेन करना है, किस तरह का आंसर बनने वाला है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, और जैसे भी आप एक दिसंबर 2023 के लिए एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो दिसंबर 2023 एग्जाम के तैयारी के लिए आपको सबसे मेन चीज़ आपको ध्यान में रख के चलना है कि अगर आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की स्टडी करते हो The E Nub के ऊपर में तो आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्टली वीडियो देख सकते हो और आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी मिलने वाला है क्योंकि जितने भी स्टूडेंट्स ने पीछे देखा है वीडियो तो उनके अच्छे नंबर आए हैं और अच्छा रिस्पॉन्स रहा है उस वीडियो का। एक यहाँ पे ये चीज़ मैं बोलूँगा कि आप अगर फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो देखते हो तो आपका प्लस पॉइंट क्या है कि आप ट्राई करो उसको सॉल्व करने का, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने का। जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करोगे एक प्रॉपर टाइम लिमिट के साथ में, तो आपका प्लस पॉइंट क्या रहेगा कि आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी होगी, एक टाइम लिमिट मैनेजमेंट भी आप सीख पाओगे, ठीक है, कि टाइम को कैसे मैनेज करते हैं। और जब आप MA History का एग्जाम देने जाओगे तो वहाँ पे कोई एक्स्ट्रा सीट नहीं मिलता है, जो पच्चीस तीस पेज होते हैं ना, उसी पच्चीस तीस पेज के अंदर में फाइव क्वेश्चन को सॉल्व करना है आपको और सौ नंबर आपको मिलने वाले हैं। उसी फाइव क्वेश्चन को सॉल्व करने के बीस क्वेश्चन, बीस नंबर का एक क्वेश्चन रहता है, टोटल फाइव क्वेश्चन सॉल्व करोगे सौ नंबर मिल जाएगा। और इतना ईजी नहीं रहता है कि सौ नंबर आपको दे रहा है कोई बंदा, ठीक है। जब आप MA History की बात करते हो तो बहुत अच्छे तरीके से चेक किया जाता है एग्जाम को, नंबर बहुत ज़्यादा कटते हैं, किस तरीके से आप एक्सप्लेन कर रहे हो, तरीका क्या है, ठीक है, आंसर राइटिंग किस तरीके से लिख रहे हो, प्रॉपर पैटर्न क्या आप फॉलो कर रहे हो और नहीं कर रहे हो आंसर राइटिंग करते समय, इन सभी चीज़ों का ध्यान दिया जाता है। तो एक प्रॉपर तरीके से आपको आंसर लिखना होगा। आगे वीडियो हम बात भी करेंगे क्या आंसर किस तरीके से लिख सकते हैं, क्या तरीका होना चाहिए आंसर राइटिंग का, इसके बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और डिटेल में समझते हैं। अब देखो यहाँ पे चैप्टर नंबर एट के अंदर हम बात करते हैं व्यापार के स्वरूप के बारे में, शहरीकरण और आपसी संबंधों के बारे में हम बात करते हैं, जिसके अंदर में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनकर आता है मौर्य काल की व्यापारिक गतिविधियों का, जो जिसके बारे में जानकारी के स्रोत क्या रहते हैं, अशोक के शिलालेख और बौद्ध के जो धर्म के जो भी पुस्तक रहे होंगे ना, धार्मिक ग्रंथ रहे होंगे, उनके थ्रू हमें जानकारी इसके बारे में मिलता है कि मौर्य काल की व्यापारिक गतिविधियां किस प्रकार की रही होंगी, किस प्रकार से व्यापार किया जाता होगा, व्यापार का स्वरूप किस प्रकार का रहा होगा, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। अब यहाँ पे नॉर्मली अब देखो इसके अंदर में क्या बताना है आपको, व्यापार का स्वरूप किस प्रकार का है, व्यापार को लेकर रूल रेगुलेशन किस प्रकार के बनाए गए हैं, इन चीजों का एक्सप्लेन करना होगा मौर्य काल के टाइम पीरियड का। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर नाइन की ओर। चैप्टर नंबर नाइन के अंदर में हम बात करते हैं व्यापार के स्वरूप के बारे में, शहरीकरण और आपसी संबंधों के बारे में, और जो प्रायद्वीपीय भारत है उसके अंदर में जो टाइम पीरियड अगर हम देखें इस चैप्टर का, तो 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी तक का जो पूरा टाइम पीरियड है उसको हम यहाँ पे कवर करते हैं। अब देखो, व्यापार का स्वरूप किस प्रकार से व्यापार किया जाता था, शहरीकरण किस प्रकार से विस्तार हुआ और आपसी संबंध जो थे प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में वो किस प्रकार से फले फूले, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। तो टोटल चार टॉपिक यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहते हैं इस वाले चैप्टर के अंदर में। पहला टॉपिक ये रहता है दक्कन के प्रायद्वीपीय शहर कौन, प्रारंभिक शहर किस प्रकार के थे, जो दक्कन के अंदर में शहरीकरण का विस्तार किस प्रकार से हुआ। ठीक है, दक्कन का जो क्षेत्र था उसके अंदर में शहरीकरण का विस्तार किस प्रकार से हुआ, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। ठीक है, इसमें बताना है कि शहरीकरण का विस्तार की नीति किस प्रकार से रही होगी, किस प्रकार से विस्तार किया गया होगा, ये आपको एक्सप्लेन करके चलना होता है। इसमें दूसरा टॉपिक आपका आता है कि 300 से 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईसा का जो पूरा टाइम पीरियड था, ठीक है, उसके दौरान में विदेशी व्यापार किस प्रकार से किया जाता होगा, विदेशियों का आगमन किस प्रकार से हुआ भारत के अंदर में, ठीक है, व्यापार के लिए किस प्रकार का चीजों को अपनाया जाता था, ये चीजें यहाँ पे एक्सप्लेन करनी होगी। यहाँ पे तीसरा टॉपिक आपका आता है भारत में रोम व्यापार। ठीक है, जो रोम के लोग थे, यहाँ पे देखो 300 ईसा पूर्व की जब हम बात करते हैं ना, तो रोमिंग रोम व्यापार का हमें साक्ष्य मिल जाता है भारत के अंदर में। ठीक है, रोम की जो मुद्रा थी, ठीक है, रोम के जो सिक्के की सिक्के की जो यहाँ पे भारत के अंदर में उपलब्धता थी, ये हमें देखने के लिए मिल जाती है। भारत के अंदर में मुद्रा ढलाई शुरू हो चुकी होती है, पैसे बनाए जाने लगता है, मुद्रा को छापा जाने लगता है, ढलाई की जाने लगती है। ठीक है, तो किस प्रकार से मुद्रा का रोल रहा, ठीक है, और रोम व्यापार किस प्रकार से किया जाने लगा, रोम से क्या व्यापार किया जाता था, किस तरीके से रोम के व्यापार को अपनाया जाता था, इन सभी चीजों को यहाँ पे डिटेल में आपको बतानी होती है। ठीक है, समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टेन की ओर। चैप्टर नंबर टेन के अंदर हम बात करते हैं भारतीय इतिहास में सामंतवाद के विभिन्न दृष्टिकोण के बारे में। जो भारतीय इतिहास है उसके अंदर में सामंतवाद का अलग अलग दृष्टिकोण क्या है, किस प्रकार से देखा गया सामंतवाद के दृष्टिकोण के अंदर में। ठीक है, सामंतवाद होता क्या है। अब यहाँ पे देखो आपका जो MHI01 था उसके अंदर में भी सामंतवाद का टॉपिक है। अब दोनों बुकों के अंदर में सामंतवाद क्या है और MHI02 उसके अंदर में भी सामंतवाद है। अब यहाँ पे सामंतवाद को आपको डिटेल से समझना है, फिर एक्सप्लेन करना है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। सामंतवाद का दो संदर्भ होता है, कि यूरोपीय संदर्भ होता है कि यूरोपीय संदर्भ में सामंतवाद क्या है और भारतीय संदर्भ में सामंतवाद क्या है। जो भारतीय संदर्भ में सामंतवाद है ना, एक प्रकार से भू अनुदान व्यवस्था के तौर पे देखा जाता है, और यूरोपीय संदर्भ में भी कहीं ना कहीं यही है, बट एक तरह से ऐसी व्यवस्था जो लीज पे दी जाती है जमीन, एक तरह से ये आप मान के चल सकते हो, सारा कंट्रोल क्योंकि राजा के पास ही कहीं ना कहीं रहता था, तो वो दोनों के अंदर में डिफरेंस क्या है ना, अगर आप वो समझ जाते हो ना, मैंने पीछे वीडियोस में करवा रखा है, डिटेल में आपकी बुक में करवा रखा है, तो उन वीडियोस को जरूर देखें जिससे आपको डिटेल में कवर हो कि सामंतवाद यहाँ पे मतलब क्या है, सामंतवाद का स्वरूप किस प्रकार से रहा भारतीय अर्थव्यवस्था के अंदर में, और एक ये इंपॉर्टेंट टॉपिक के तौर पर इसको लेके चल सकते हो सामंतवाद का। फ्यूडलिज्म का जो टॉपिक होता है ना, हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है, अक्सर एग्जाम के अंदर में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो जो फ्यूडलिज्म का ये टॉपिक है ना सामंतवाद का, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका रहेगा। यहाँ पे मैं दो सेकंड का आपका ब्रेक लूंगा थोड़ा सा पानी पीने के लिए, ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि जो इसमें पूरे जो चैप्टर है MHI 05 के अंदर में 39 चैप्टर है, 90 से ज़्यादा टॉपिक है, तो ऑलमोस्ट एक से डेढ़ घंटे की वीडियो बनने वाली, तो थोड़ा लंबा चलेगा वीडियो, तो उसके लिए दो मिनट का यहाँ पे ब्रेक लेता हूँ, दो सेकंड के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, फिर आगे बढ़ते हैं। Thank you so much friends. यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी व्यूवर्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपके एक एक सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलने वाला है कि किस तरीके से हमें आगे पढ़ना है, क्या चीज़ें हैं, और अच्छे तरीके से हम वीडियो भी बना पाते हैं। चैप्टर नंबर 11, चैप्टर नंबर 10 तक का तो मैंने आपको बता दिया। चैप्टर नंबर 11 जहाँ पे हम बात करते हैं कृषि और शिल्प उत्पादन संगठन, जो भारत का क्षेत्र था, जहाँ पे किस प्रकार से कृषि की शुरुआत हुई, उत्पादन शिल्प उत्पादन किस प्रकार से हुआ, और संगठन मतलब कृषि एवं शिल्प उत्पादन का संगठन, जो दोनों एक ना मतलब एक ग्रुप के तौर पे किस तरीके से उत्तर भारत के अंदर में विकसित हुए, इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। टाइम पीरियड जो हम इस चैप्टर के अंदर में कवर करने वाले हैं, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ से लेकर तेरह सौ ईस्वी का जो पूरा टाइम पीरियड होता है, इसको हम यहाँ पे कवर करेंगे। इसके अंदर में दो टॉपिक इंपॉर्टेंट आते हैं। पहला टॉपिक जो टिप्पणी बेस कई बार आपको देखने के लिए मिल जाएगा, भू अनुदान व्यवस्था के बारे में। भू अनुदान व्यवस्था किस प्रकार का है, भारत के अंदर का जो भू अनुदान व्यवस्था को अगर आप देखो तो इसके अंदर में आपको देखने के लिए मिलेगा राजाओं के द्वारा में किसी कार्य को लेकर इंप्रेस हो गए, भैया ये वाला काम बहुत अच्छा किया आपने, तो चलो ये वाला जमीन तुम रख लो, तो भू अनुदान, ठीक है, अनुदान, ठीक है, भू मतलब क्या जमीन, अनु मतलब क्या होता है छोटा सा, और दान मतलब देना, जमीन का छोटा सा टुकड़ा देना भू अनुदान कहलाता है। राजा ऐसा नहीं करता था कि पूरा पूरा महल लिख दिया, पूरा पूरा जमीन लिख दिया, खुद कंगला हो गया, ऐसा नहीं, छोटा सा जमीन का टुकड़ा देना उसको हम भू अनुदान व्यवस्था कहते हैं। भू अनुदान किसको दिया जाता था, तो ज्यादातर ना ब्राह्मणों को दिया जाता था, जिसको हम ब्रह्मदेव भी कहते हैं, आगे आपको पढ़ने के लिए मिलने वाला है, ठीक है। तो किस तरह से भू अनुदान दिया जाता था, तो ब्राह्मणों को दिया जाता था, ठीक है, सेवकों को दिया जाता था, जो राजा रानियों के सेवक हुआ करते थे उनको दिया जाता था, किसी ने अच्छा काम किया तो उसके लिए दिया जाता था, ठीक है, और किसी ने मन्नत मांग रखी थी भैया ये वाला हो जाएगा तो मैं ये वाला करूंगा, ऐसा करूंगा, तो उसको भी यहाँ पे भू अनुदान के अंदर में उनको भी जमीन दी जाती थी। तो इस तरह से भू अनुदान व्यवस्था किस प्रकार से विकसित हुई इसके बारे में डिस्कस करते हैं। और यहाँ पे जो भू अनुदान व्यवस्था का सिमिलर क्या चलता है कि राजाओं के द्वारा ना सामंतों को नियुक्त किया जाता था, ठीक है, सामंतों को नियुक्त किया जाता था। जैसे राजा का ये क्षेत्र है, पूरा बड़ा सा क्षेत्र है, अब राजा सभी क्षेत्रों के ऊपर में प्रॉपर कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, समान दृष्टि से वर्क नहीं कर पा रहा है, तो राजा ने क्या किया कि भैया ये वाला जो क्षेत्र है ना, चलो मैं एक भू अनुदान नीति के तहत एक व्यक्ति को अनुदान में दे देता हूँ, इस पे पूरा जो कंट्रोल होगा ना, 101% कंट्रोल वो उस व्यक्ति का होगा, पर जो अधिपत रहेगा, अधिपत मतलब जो पूरा अधिकार रहेगा वो मेरा ही रहेगा, मालिकाना हक मेरा रहेगा, कंट्रोल उस व्यक्ति का रहेगा, जो भी कर वसूली जो भी चीजें हैं वो वसूल करेगा। अगर सैनिक रखना है इसको इन फ्यूचर अपने सेफ्टी के लिए तो रख सकता है, बाकी बैकग्राउंड में तो उसका फादर खड़ा ही है, मतलब जो राजा है वो तो खड़ा ही है हेल्प करने के लिए। तो इस नीति के तहत यहाँ पे चीजें चलाई जाती थी। अगर आपको ना ये जो सामंतवाद को अगर डिटेल में समझना है ना, तो मैं आपको एक मूवी रिकमेंड करूंगा, वेब सीरीज है, उसको जरूर देखें। और उस वेब सीरीज को अगर आप देख रहे हो ना तो आपको बहुत सारी चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। दो वेब सीरीज मैं रिकमेंड करने वाला हूं दो अलग अलग टॉपिक के लिए। पहला, जो सामंतवाद को अगर आप समझना चाहते हो तो सामंतवाद को समझने के लिए आप इस तरह से समझो कि आप गेम ऑफ थ्रोन की जो वेब सीरीज है उसको देखो, उसके अंदर में सेवन किंगडम्स के बारे में बात किया जाता है। एक प्रमुख राजा होता है, सातों किंगडम का एक प्रमुख राजा होता है जो सातों किंगडम के ऊपर में अधिपत्य रखता है, किसी भी जगह कभी भी जा सकता है, किसी को भी क्या कुछ भी आदेश दे सकता है और सभी उसके नीचे झुके रहेंगे, उससे शपथ ले रखे भैया मैंने तुम्हारे ये चीज है। तो एक वो राजा हो गया और उसके नीचे में सात अलग अलग राजा होते हैं, ठीक है, सात राजा, और सातों राजाओं के ऊपर में उसका अधिपत होता है, उसके क्षेत्र के ऊपर में अधिपत होता है जो मेन राजा है उसका, ठीक है। और ये राजा क्या करते हैं कि जितना भी टैक्स वैक्स वसूलना हुआ, राज्य को किस तरह से रेगुलेट करना है, सारे कार्य करते हैं और उसके बाद में राजा को दे देते हैं, ठीक है। राजा को सैनिक की जरूरत है तो वो भी दिए। और हर एक किंगडम के अंदर में जो भी इसके छोटे छोटे क्षेत्र है ना, सभी को उन्होंने भी बांट रखा है अलग अलग क्षेत्रों के अंदर में, जमींदारों के अंदर में, कि ये वाला क्षेत्र तुम रख लो, ये वाला क्षेत्र तुम रख लो, ये वाला क्षेत्र तुम रख लो, ये वाला क्षेत्र तुम रख लो। इस तरीके से जमींदारी व्यवस्था के अंदर में बटा हुआ है। और ये भी क्या करते हैं, अपने जो किंग है उसके प्रति समर्पित होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो पूरी व्यवस्था होती है ना, सेम पैटर्न पे आपका सामंतवाद की व्यवस्था भी चलती है, ठीक है। दूसरा जो मूवी है ना, आपको मैं मतलब बता दूं तो रैगनारोक करके उसके अंदर में कैरेक्टर होता है, और आप उस मूवी को अगर आप देखते हो तो आपको ये समझ में आएगा कि जो उपनिवेशवाद था या साम्राज्यवाद था किस प्रकार से कायम हुआ, ठीक है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आए या फिर जो अरब के लोग आए, भारत के अंदर में लूटपाट किस प्रकार से मचाते होंगे, एक पैटर्न क्या रहा होगा लूटपाट करने का, मंदिरों पर ही हम फोकस, लूटपाट क्यों की जाती थी, ठीक है। जैसे मंदिरों को निशाना बनाया गया, अरब से आए हुए जितने भी आतंकवादी थे, एक तरह से आतंकवादी ही बोल सकते हैं, तो आतंकवादी थे, उन्होंने मंदिरों को ही निशाना क्यों बनाया, ईस्ट इंडिया कंपनी के थ्रू पुस्तकालय, मंदिर, इन सबको ही बर्बाद क्यों किया गया, ठीक है। लोगों को किस तरह से व्यापार को टारगेट किया गया, ठीक है, उपनिवेशवाद कैसे कायम किया गया, साम्राज्यवाद कैसे कायम किया गया, वो आपको उस वेब सीरीज से समझ में आएगा। रैग्नारोक करके आ, उसमें कैरेक्टर होता है, नाम क्या है वेब सीरीज का ये मुझे याद नहीं है, तो ये आप देख सकते हो। दो वेब सीरीज हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, जो आप हिस्ट्री के टॉपिक को समझ पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे भू अनुदान व्यवस्था, जहां से भारत के अंदर में ये देखा जाता है कि सामंतवाद का कहीं ना कहीं शुरुआत होता है। इसी चैप्टर के अंदर में एक दूसरा टॉपिक आता है भारत में शिल्प उत्पादन का, कि भारत के अंदर में शिल्प उत्पादन किस प्रकार से किया जाता था, ठीक है। यहाँ पे अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जहाँ पे हम बात करते हैं प्रारंभिक मध्यकालीन प्रारंभिक मध्यकाल में स्तरीकरण का स्वरूप, कृषि समाज और क्षेत्रीय रूपरेखा के बारे में कि किस प्रकार से कृषि समाज और क्षेत्रीय रूपरेखा यहाँ पे तय की जाती है, क्या चीजें थी। और इसके अंदर में जो टाइम पीरियड हम तय करते हैं साढ़े पाँच सौ से लेकर तेरह सौ ईस्वी का पूरा टाइम पीरियड रहता है। सेम टाइम पीरियड, जो ऊपर में जो टाइम पीरियड था ना, टाइम पीरियड यही चल रहा है, बट यहाँ पे थोड़ा सा चीजें चेंज हुई। उत्तर जो प्रारंभिक मध्यकालीन स्तरीकरण है, जो मध्यकाल का जो एकदम लेवल था ना, ठीक है, प्रारंभ से लेकर मध्यकाल के अंदर में कृषक समाज का और क्षेत्रीय समाज का उसकी रूपरेखा किस प्रकार से रही होगी, कृषक और क्षेत्रीय समाज के रूपरेखा के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आ जाता है राजस्व वसूली की प्रक्रिया। जो टैक्स वसूला जाता था राजाओं के द्वारा में, वो किस प्रकार से वसूला जाता था। साढ़े पाँच सौ से लेकर तेरह सौ ईस्वी के अंदर में टैक्स वसूलने की प्रक्रिया किस प्रकार से थी, इसके बारे में एक टॉपिक बनकर आता है। यहाँ पे साथ ही साथ एक टॉपिक यहाँ पे बनकर आता है आपका अगला, उत्तर गुप्तकालीन और उत्तर भारत के कृषि उत्पादन। उत्तर भारत के अंदर में कृषि का उत्पादन किस प्रकार से किया जाता था, ठीक है, किस प्रकार से कृषि का उत्पादन होता था, कृषि क्षेत्र के अंदर में किस प्रकार से ग्रो हो रहा था, विकास हो रहा था, ठीक है, उत्तर गुप्तकालीन व्यवस्था के अंतर्गत ये आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना होता है। तो कुछ खास टॉपिक नहीं रहता है। यहाँ पे जो मैंने आपको भू अनुदान वाला टॉपिक बताया था ना, इसको आप मार्क कर सकते हो क्योंकि कई बार टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में पूछा जाता है, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर थर्टीन जहां पे हम बात करते हैं कृषि एवं शिल्प उत्पादन संगठन, कृषक समाज के क्षेत्रीय रूपरेखा, स्तरीकरण का स्वरूप दक्षिणी भारत। दक्षिण भारत के अंदर में किस प्रकार से कृषि और शिल्प उत्पादन का विस्तार हुआ एक संगठन के रूप में, ठीक है, कृषि समाज और क्षेत्रीय रूपरेखा क्या रहा होगा क्षेत्रीय समाज का, स्तरीकरण के रूप में किस प्रकार से इनको देखा जाता है एक स्टैंडर्ड लेवल के ऊपर में, ठीक है। और टाइम पीरियड जो हम इस चैप्टर के अंदर में कवर करेंगे तीन सौ से लेकर तेरह सौ ईस्वी का जो पूरा टाइम पीरियड है, इसको हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो सबसे पहला टॉपिक आता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार एग्जाम के अंदर में टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के रूप में पूछा जाता है, अग्रहार और ब्रह्म अनुदान क्या होता है। जो भू अनुदान का ही एक मतलब दूसरा टॉपिक है, ये इस तरीके से आ जाता है, तीनों टॉपिक पूछा जाता है कि अग्रहार, भू अनुदान और ब्रह्मदेय होता क्या है। ब्रह्मदेय मतलब क्या, ब्राह्मणों को दिया गया अनुदान, ठीक है, ब्राह्मणों को दिया गया अनुदान ब्रह्मदेय कहते हैं। अग्रहार क्या हुआ, ठीक है, ये जो पहले से निकाल के रखा गया अग्रहार, कि पहले से ही चलो ये वाला जमीन उसको देना, मतलब दोनों सिमिलर है, उसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं होता। सिंपल सी बात करो, एक तरह से भू अनुदान व्यवस्था की नीति रही, अलग अलग राजाओं के द्वारा अलग अलग तरीके से उसको किया गया, ठीक है। दक्षिण भारत में कुछ और चीजें माननी थी, उत्तर भारत के अंदर में कुछ और मानना था, पर सिंपली इसके अंदर में भू अनुदान की बात की जाती है, भू अधिकार की बात की जाती है कि आज से ये जमीन आपको दी जा रही है, अधिकार इसके ऊपर में आपका है। और धीरे धीरे इस तरह की व्यवस्था के कारण से क्या हुई, सामंतवाद का जन्म भी देखने के लिए मिलता है। सामंतवाद का जन्म होने के पीछे दो बड़े मेजर रीजन रहते हैं। पहला रीजन आप इस तरह से लेके चलो कि राजा से पूरा जमीन संभल नहीं रहा, तो राजा ने अपने जमीन का एक टुकड़ा किसी व्यक्ति के अंतर्गत दे दिया कि आप इस टुकड़े के मालिकाना हक है आपके पास और आप इसके ऊपर में अपना आधिपत्य कायम करके रूल रेगुलेट कर सकते हो, जो भी कर वसूल हो गए, टैक्स वसूल हो गए, उसका जो मेरा हिस्सा बनेगा वो मुझे लाकर दे देना। अगर कभी मुझे सैनिक की जरूरत पड़ी तब मैं आपको कॉल करूंगा रात में भी, तो आप फोन उठा लेना। तो इस तरह का एग्रीमेंट करके राजा चलता था, जो सामंतवाद का स्वरूप लेता है। दूसरा क्या रहता है कि जो छोटे छोटे ब्राह दे दिया जाता था ना, या भू अनुदान दिया जाता था, अनु मतलब छोटा, दान मतलब दान देना, ठीक है, जो इस तरह के दान दिए जाते थे ना, इससे धीरे धीरे क्या होता था, बड़ा अनुदान इकट्ठा हो जाता था और बड़े क्षेत्र पे उनका आधिपत्य कायम हो जाता था, जिसके बाद उनके पास भी एक राइट आ जाती थी कि वो भी इसके ऊपर में मतलब अपना जो कर वसूलना, बाकी चीजें करना, बटाई लगाना, अलग अलग तरीके से उसको चलाना, ये चीजें करते थे। और जो भू अनुदान वाली जो चीजें होती थी ना, उसके ऊपर में कोई टैक्स भी नहीं लगता था। अगर मान लो उसको इनाम में मिला है जमीन, तो उसको टैक्स भी भरने की जरूरत नहीं रहती थी कि टैक्स भरना है या चीजें कुछ और करनी है, ये भी एक चीज देखा जाता था जो एक प्लस पॉइंट के तौर पे लेके चलते हैं, ठीक है। पल्लव और पांड्यन वंश का यहाँ पे क्या रहा स्वरूप, किस प्रकार से रहा, इनके छे यहाँ पे पल्लव और पांड्यन वंश के बारे में बात करते हैं। चोल शासनों के अंदर में अंतर्गत भू अधिकार किस प्रकार से रहा, चालुक्य शासनकाल के अंदर में भू अधिकार किस प्रकार से रहा, मतलब जमीन को लेकर किस प्रकार का अधिकार कायम रहा, क्या रूल रेगुलेशन रहा, किस प्रकार से बृह अनुदान या फिर भू अनुदान जैसी व्यवस्था रही है यहाँ पे, इसके बारे के बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं, ठीक है। चैप्टर नंबर फोर्टीन जहाँ पे हम बात करते हैं व्यापार, व्यापार तंत्र, शहरीकरण, उत्तर भारत के अंदर में जो लगभग जो टाइम पीरियड इसके अंदर में कवर करते हैं तीन सौ से लेकर तेरह सौ ईस्वी का जो पूरा टाइम पीरियड है यहाँ पे हम कवर करेंगे। इसमें तीन टॉपिक इंपॉर्टेंट रहते हैं, जिसमें से जो दूसरा टॉपिक है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीन सौ से लेकर तेरह सौ जो पूरा टाइम पीरियड है, आप देखोगे तीन सौ से लेकर तेरह सौ का जो पूरा टाइम पीरियड है, इसके अंतर्गत क्या है, व्यापार और वाणिज्यिक विकास किस प्रकार से हुआ। ये क्वेश्चन बनकर आता है कि तीन सौ से लेकर तेरह सौ के बीच के अंतर्गत व्यापार और वाणिज्यिक विकास का दौर किस प्रकार से रहा, शहरी पतन किस प्रकार से हुआ। शहरी पतन का मतलब क्या, जो शहरों का विकास हो रहा था धीरे धीरे किस प्रकार से पतन की ओर बढ़ा, शहर किस प्रकार से पतन हो रहे थे, रीजन क्या था पतन होने का, ये आपको बताना है। शहरी पतन होने का रीजन यहाँ पे व्यापारिक स्वरूप के गतिविधियों के अंदर विकास को ही माना गया। जैसे जैसे इस व्यापार का विकास होना शुरू हुआ तो वो शहरी पतन का कारण बन जाता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका आता है, कई बार पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर में, तो दो टॉपिक इंपॉर्टेंट रहते हैं शहरी पतन का, ठीक है। तो शहरी पतन क्या है ये आप देख लीजिएगा, पर ये वाला टॉपिक भी कुछ खास नहीं, इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका आता है सेकंड नंबर का, हैनसांग के अनुसार जो वाणिज्यिक गतिविधियां थी भारत के अंदर में वो किस प्रकार की थी, ठीक है। इसमें ये आपका टाइम पीरियड जो रहेगा तेरह सौ से ले तीन सौ से लेकर तेरह सौ ईसा का टाइम पीरियड के बारे में बात करते हैं। हैनसांग कौन थे, तो एक चीनी यात्री थे जिन्होंने अपना यात्रा वृत्तांत लिखा, एक डायरी लिखी अपनी यात्रा के दौरान में जब भारत के अंदर में ट्रेवल कर रहे थे। तो हैनसांग ने क्या देखा, वाणिज्यिक गतिविधियां भारत के अंदर में किस प्रकार से की जाती थी, व्यापार किस प्रकार से किया जाता था, व्यापार का स्वरूप किस प्रकार का था, इसके बारे में यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना है। जो मैंने स्टार्टिंग में बताया, जैसे आप देखोगे आरंभिक काल में।
जब मानव कृषि की ओर बढ़ाना तो इतना उसको समझ नहीं था कि हमें भैया इसमें से पैदावार भी करना है और जाके मार्केट में बेचना भी, अच्छा कमाई भी करना है, दो रुपये बढ़ाकर बेचेंगे, अपना प्रॉफिट जोड़कर बेचेंगे, ट्रांसपोर्ट जो खर्चा लग रहा है वो बेचेंगे जोड़कर, इस तरह की चीज़ें नहीं थी। पहले आरंभ के अंदर में क्या था, वो अपना जीवन व्यापन के लिए सिर्फ उतना कमाता था जितना उससे उसका फायदा हो सके, उसका व्यापन हो सके, उसका जीवन चल सके, उतना ही सिर्फ कमाया जाता था। समय के साथ उसमें परिवर्तन देखा जाता है। परिवर्तन के दौर के अंदर में क्या देखा गया कि उनका जो कमाने का जो था ना, जो पैदावार करने का, खेती करने का, उसको बढ़ाया गया। पैदावार को बढ़ाने से क्या हुआ कि वो मार्केट में बेच सके, जो जो लोगों को जरूरत थी उनको वो दे सके। तो जिसके कारण से क्या हुआ कि जो वाणिज्यिक गतिविधियां थी वो बढ़ने लगी धीरे धीरे। अब मान लो सिर्फ आप इतना ही कमा रहे हो या इतना ही कर रहे हो जिससे आप आपका पेट भर सके, तो आप दूसरों का पेट ही भरोगे। आपके घर में अथाह संपत्ति आने लगी तब तो आप दान पुण्य करने जाओगे, आप तब तो मुकेश अंबानी बनोगे कि आप अपने बर्थडे पे भाई 800 करोड़ 500 करोड़ ऐसी दान कर दिया, स्कूल खोल दिया, कुछ कर दिया, बच्चों को बुक्स बांट दी, होना चाहिए ना उसके लिए। तो यहाँ पे किस तरह से वाणिज्यिक गतिविधियों की शुरुआत होती है ये आपको बताना है। हेनसांग ने क्या अपने यात्रा वृत्तांत में लिखा, ठीक है, चीनी यात्री थे जो, वो आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना होता है, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर 15 जहाँ पे हम बात करते हैं विनिमय तंत्र के बारे में, व्यापारिक संगठन और शहरीकरण के बारे में। दक्षिण भारत के अंदर में विनिमय तंत्र व्यवस्था किस प्रकार का रहा, ठीक है, व्यापारिक संगठन और जो शहरीकरण की प्रक्रिया रही होगी किस प्रकार से रही होगी, ये आपको एक्सप्लेन करना होता है। अब देखो विनिमय तंत्र होता क्या है, तो किसी वस्तु के बदले में दूसरा वस्तु लेना, उसको हम विनिमय तंत्र बोलते हैं। दक्षिण भारत के अंदर में शहरीकरण का जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट है। शहरीकरण का विकास किस प्रकार से हुआ दक्षिण भारत के अंदर में, नाडु, नगरम और नखरा होता क्या है इसको बताइए। तो दक्षिण भारत जैसे आप देखोगे तमिल, मलयालम, यहाँ पे इस तरह की लैंग्वेज बोली जाती है, हिंदी से बहुत डिफरेंस है। बाकी जो अगर आप दक्षिण भारत का कोई टॉपिक भी पढ़ोगे तो जो नाम है वहाँ के शासकों का, वहाँ के चीज़ों का, तो काफ़ी डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब ये नाडु, नगरम, नखर हो, नखरा होता क्या है, तो ये अलग अलग तरह के कस्बा समुदायों का नाम है, ठीक है। किस प्रकार का विकास होता है, नगर किस प्रकार के होते हैं, ग्राम, नगर, ठीक है, शहर, तो इस तरह को ही यहाँ पे हम नाडु, नगरम या नखरा कहा, कहा जाता है। तो दक्षिण भारत के अंदर में शहरीकरण का विकास किस प्रकार से हुआ, किस तरह से शहर का उद्भव हुआ। अब देखो धीरे धीरे जैसे आप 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 पैदावार इतना कर रहे हो, अब देखो शहरीकरण का विकास होने का स्वरूप इस प्रकार से नहीं रहा होगा कि मोदी जी ने डिसाइड किया कि एक हम शहर बसाएंगे और बसा दिया, ऐसा नहीं रहा होगा। अब देखो राजा का पूरा मान लो एक गांव है, बड़ा सा एक गांव है, क्षेत्र है, एक क्षेत्र है, पूरा जमीन है। अब यहाँ पे बीच, यहाँ पे मान लो साइड में एक राजा का महल है, ठीक है, राजा का महल है, बड़ा सा महल है। अब राजा ऐसे झोपड़पट्टी में तो रह नहीं रहा होगा, महल बनाकर रह रहा होगा। बाकी जो एरिया है, मान लो इस क्षेत्र के अंदर में सारी प्रजा रहती है, सारी प्रजा रहती है, तो सारी प्रजा क्या रहती है, छोटी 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 झुग्गी उग्गियों में बन के रह रही है। तो ये क्या हुआ, गांव हुआ। अब ये राजा का महल अकेला, तो कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो राजा के यहाँ पे काम करेंगे, काम करेंगे तो वो सोचेंगे भैया मैं रोज ड्यूटी टाइम पे पहुंच पाऊँ, नहीं तो राजा तो मुझे फांसी चढ़ा देगा। तो क्या करेंगे, वो आसपास में ही जमीन ले लेंगे, आसपास में ही रहना शुरू कर देंगे, घर वर बना के आसपास में रहना शुरू कर देंगे। आसपास में रहना शुरू कर रहे हैं और राजा का महल है, तो ऐसे लोग बहुत सारे होंगे जो देखने के लिए जाते होंगे, राजा से मिलने के लिए भी जाते होंगे। तो वो कुछ लोग ऐसा करेंगे कि वो आसपास में जाकर यहाँ पे विस्थापित हो जाएंगे, यहाँ पे जाके पलायन करेंगे, वहां पे जाके रहने लगेंगे, ठीक है। जिसके बाद जो राजा का महल के आसपास में जो वहां पे जनसंख्या होगा वो धीरे धीरे बढ़ेगा, ठीक है। एक तरह से व्यापार मतलब बाजार का रूप ले लेगा। व्यापार बाजार का रूप लेने का रीजन क्या रहेगा, क्योंकि वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेस है, ठीक है, जहां पे राजा रह रहा है, राजा के आसपास का क्षेत्र है, वो विकास होगा। दिल्ली का जो क्षेत्र है, जैसे अब दिल्ली में हम रहते हैं, दिल्ली के अंदर में सारी सुविधाएं हमें पास पास में मिल रही है। रीजन क्या है भैया, एक तो कैपिटल है, राजधानी है, ठीक है, राजधानी होने के साथ साथ में यहाँ पे हर तरह की सुविधाएं उपलब्ध है। अब जो राजा है अगर किसी तरह का कोई स्कूल खोल रहा है तो अब क्या यहाँ जाके खोलेगा? सबसे पहला अगर यहाँ पे खोल भी रहा है ना तो सबसे पहले यहाँ पे खोलेगा कि भैया पहले मेरे घर के पास में दो, हॉस्पिटल खोल रहा हूँ पहले मेरे घर के पास में दो, बाद में इधर खोलूंगा। तो लोग क्या करेंगे, इस तरह से विस्थापित होंगे। और ये तो एक मैंने पैटर्न बताया। दूसरा पैटर्न यहाँ पे क्या आता है कि आपने अनाज पैदावार किया। अब पहले अनाज आप पैदा कर रहे थे इतना ही जितने से आपका पेट भर सके, धीरे धीरे आपने पैदावार को बढ़ा दिया, उत्पादन को बढ़ा दिया। उत्पादन बढ़ने के साथ साथ में क्या हुआ कि अब आपके पास इतना उत्पादन है कि आपका घर में खाने के बाद भी आपका बच रहा है, आप साल भर खा रहे हो फिर भी आपका वेस्ट हो रहा है। तो आप क्या करोगे, बेचने के लिए बाजार में जाओगे। अब बाजार में आपको पता है गाँव के अंदर में कि सभी बंदा तो, हर दूसरा बंदा तो पैदावार किया ही है, ठीक है, तो उसको क्या देने का फायदा। तो आप क्या करोगे कि आप ऐसे व्यक्ति को ढूंढोगे कि जो आपके गेहूं के बदले में चावल दे दे, चावल के बदले में गेहूं दे दे, मतलब जो एक्सचेंज कर सके, विनिमय कर सके। या फिर आप क्या करोगे कि आप बाजार में जाओगे और बाजार में ले जाकर वहां पे विनिमय करोगे, उसको बेच दोगे, जिस चीज की आपको जरूरत होगी वो लेकर आओगे। अब मान लो आपको गेहूं देके आपको रेशम लेकर आना है, ठीक है, कुछ जूट लेकर आना है या कुछ किसी कुछ और चीज लेकर आना है, ठीक है, और आपके गांव में वो उपलब्ध नहीं है, आपके क्षेत्र में वो उपलब्ध नहीं है, तो आप क्या करोगे, आपको पता चलेगा भैया ये चीज तो यहाँ मिलेगा, तो आप वहां पर जाकर उस चीज को एक्सचेंज कर सकते हो। तो इस तरह से पूरी व्यवस्था रही होगी, तब जाकर यहाँ पे विनिमय तंत्र, व्यापारिक संगठन और शहरीकरण का निर्माण हुआ होगा। अब देखो, चीज को एक्सचेंज करना विनिमय तंत्र हुआ, एक जगह से ले जाकर दूसरी जगह जाकर बेचना, राजा के आसपास में बेचना, बाजार को स्थापित करना व्यापारिक संगठन माना गया। और जब हम इस तरह की प्रक्रिया करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो जिस जगह हम जाकर बेच रहे हैं, जिस जगह जाकर हम वो गतिविधि कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं ज्यादा फलेगा फूलेगा, तो वो जो क्षेत्र है वो शहरीकरण के तौर पे विकास करेगा। तो तीनों टॉपिक आपको एक चीज में समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो ये समझ में आता है। तो यहाँ पे टॉपिक ये रहता है इंपॉर्टेंट, दक्षिण भारत के अंदर में शहरीकरण का विकास किस प्रकार से हुआ, नाडु, नगरम और नखरा किस प्रकार से होते हैं, ठीक है, ये आपको एक्सप्लेन करना होता है। इसके अंदर में दूसरा टॉपिक आता है शिल्प, व्यापार और शहरीकरण के विकास को लेकर कि शिल्प के अंदर में विकास किस प्रकार से हुआ, व्यापार और शहरीकरण का विकास किस प्रकार से हुआ, ये आपको एक्सप्लेन करना होगा।
चैप्टर नंबर 16 जहां पे हम बात करते हैं कृषि उत्पादन के बारे में, कृषि का उत्पादन किस प्रकार से हुआ, मध्यकाल के अंदर में भारतीय कृषि के प्रमुख लक्षण किस प्रकार के थे और मध्यकाल के अंदर में भारतीय कृषि उत्पादन तकनीक का विकास किस प्रकार से हुआ। ये दो टॉपिक आपको इस चैप्टर के अंदर मिल जाते हैं चैप्टर नंबर 16 के अंदर में, जहां पे सबसे पहले कृषि का लक्षण क्या था, किस तरीके से कृषि किया जाता था, क्या चीजें थी, कृषि पे जो आश्रय था लोगों का वो किस प्रकार से होता था, ठीक है, उत्पादन का स्रोत क्या होता था, तकनीकी तौर पे कृषि के अंदर में विकास किस प्रकार से किया जा रहा था, इन सभी चीजों को आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना होगा। ठीक है, चैप्टर नंबर 17 की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर 17 जहां पे हम बात करते हैं कृषि संरचना और कृषि संबंध के बारे में। मध्यकाल के अंदर में जो ग्रामीण समाज था उसके अंदर में ऋण का महत्व क्या था, ठीक है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है, पूछा जाता है कई बार ऋण का महत्व क्या है। तो अब यहाँ पे देखो ये वाला जो चैप्टर था ना नगरम वाला, ये वाला इंपॉर्टेंट है आपका विनिमय तंत्र वाला। यहाँ पे कृषि उत्पादन के जो लक्षण थे ये इंपॉर्टेंट रहता है, बट ये क्वेश्चन बन के नहीं आता कि ऋण का महत्व बताइए ग्रामीण समाज के अंदर में, पर फिर भी अगर कई बार टिप्पणी बेस में पूछा जा रहा है तो आपके बुक में भी टॉपिक है, तो यहाँ पर लिखे चलते हैं और समझते हैं। ऋण का महत्व इस तरीके से कृषि समाज के अंदर में, ग्रामीण समाज के अंदर में देखोगे तो आज के समय में हम दिल्ली में रहते हैं तो हमारे पास ना जो मनी पावर है वो बढ़ चुकी है दिल्ली में रहने के कारण से। मनी पावर क्या, कोई चीज़ लेने से पहले हम सोचते नहीं है, जाके ले सकते हैं। और आज के समय में गांव में रहने वाले लोगों की भी मनी पावर बढ़ चुकी है, क्योंकि ईएमआई का ऑप्शन है, बाकी अलग अलग तरीके से ऑप्शन है, लोन ऑप्शन होता है और इजी टू गेट होता है, तो आपको इजीली आसानी से मिल जाता है। तो आपका मनी पावर बढ़ चुका है, परचेज पावर बढ़ चुका है, आप इजीली परचेज कर सकते हो। चीज़ों को सोचते नहीं हम आज के समय में परचेज करने से पहले। पर अगर आप गांव की बात करो, ग्रामीण समाज की बात करो, आरंभिक काल की बात करो, मध्यकाल की बात करो, तो वहां पे ऋण जो व्यवस्था था, ऋण का महत्व इंपॉर्टेंस माना जाता था कि ऋण अगर मिल रहा है तो हम उसका सही तरीके से उपयोग करेंगे, सदुपयोग करेंगे, कृषि के लिए उपयोग करेंगे, पैदावार को बढ़ाएंगे, कृषि संरचनाओं का विकास होगा, इन सब चीजों को लेकर यहाँ पे ऋण को देखा जाता था। दूसरा टॉपिक इसी चैप्टर के अंदर में आता है, आपको देखने के लिए मिलता है, मध्यकाल के अंदर में किसानों की दशा किस प्रकार थी, ठीक है, स्थिति किस प्रकार की थी किसानों की, ठीक है, विभिन्न श्रेणियों के अंदर में जो किसानों की जो विभिन्न श्रेणियां थी मध्यकाल के अंदर में, खुदाकस्त और पाहीकस्त वो होते क्या हैं, इनका विकास किस प्रकार से हुआ, ये आपको बताना है। ये जो खुदाकस्त पाहीकस्त है कई बार टिप्पणी बेस में भी आते हैं, तो ये भी आपको पढ़ना है। नॉर्मली यहाँ पे किसानों की जो स्थिति रही ये बताना है। यहाँ पे खुदाकस्त होता क्या है, जो खुद की जमीन पर खेती करे, ठीक है, किसी के बाप का जमीन ना हो, मेरे बाप का जमीन मैं खुद खेती कर रहा हूँ, मतलब मेरा अपना जमीन है, मेरा उस पर खुद का अधिपत है, मैं खुद मालिक उस जमीन का, खुद की जमीन पे कर रहा हूँ तो उसको खुदा कस्त कहते हैं, ठीक है। खुद मतलब खुद, कस्त मतलब उस पर खुद की जमीन पे खेती करना, ये कहलाता है। पाही कस्त क्या होता है कि किसी का जमीन आपने बंटवारे पे लिया, ठीक है, बटैया लिया, और अलग अलग तरह के टर्म्स होते हैं जो गांव के अंदर में आप अगर जो रहा होगा स्टूडेंट, ठीक है, या घर के अंदर में जो जमीन को लेकर बातचीत करते होंगे तो उसको समझ में आता होगा कि बटाई लगा रखा है जमीन, ये कर रखा है, वो कर रखा है, अलग अलग तरह के टर्म्स होते हैं। तो दूसरे की जमीन पे खेती कर रहा है, उसका कोई मालिकाना हक नहीं है, ठीक है, तो उसको हम यहाँ पे पाही कस्त के तौर पे देखा जाता है। तो यहाँ पे किसानों की दशा किस प्रकार से रही होगी, जमींदारी व्यवस्था को उत्पन्न शुरुआत किस प्रकार से रहा होगा, ऋण का महत्व किस प्रकार का रहा होगा, तो ये दोनों टॉपिक को जोड़कर आप ये सेकंड वाले टॉपिक को बता सकते हो, ठीक है।
अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 18, जहां पे हम बात करते हैं गैर कृषि उत्पादन के बारे में। जो गैर कृषि उत्पादन है उनका विकास किस प्रकार से हुआ। गैर कृषि उत्पादन के अंदर में मध्यकाल के अंदर में कपड़ा उद्योग के बारे में हम बात करते हैं, कपड़ा उत्पादन के बारे में। अब देखो, अगर सिर्फ कृषि उत्पादन <coughs> से देश का विकास होता तो बात ही अलग रहता। यहाँ पे देश का विकास करने के लिए सिर्फ कृषि की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपका अनाज से पेट नहीं भर सकता, बाकी चीजों की भी जरूरत है। तो सेम पैरेलल हमें दोनों चीजों को लेकर चलना होगा। तो मध्यकाल के अंदर में भी देखा गया कृषि के साथ साथ में यहाँ पे कपड़ा उत्पादन की भी शुरुआत की गई, ठीक है। पूंजीवाद के ऊपर में भी जोर दिया गया, किस तरीके से इंपॉर्टेंस होता है मनी का, उसके ऊपर में भी जोर दिया गया। मध्यकाल के अंदर में जो शिल्प उत्पादन है और शिल्प वर्ग की जो स्थिति रही उसके ऊपर में बात की गई। शिल्प उत्पादन होता क्या है, ठीक है, जो लोग जो नक्काशी के काम करते हैं, पत्थरों के ऊपर में अलग अलग तरह से कलाकारी का काम करते हैं, तो उसको हम शिल्प उत्पादन के तौर पे लेके चलते हैं, ठीक है। और शिल्प उत्पादन जो वर्ग था उनकी कंडीशंस क्या थी। अब इनका उदय हुआ क्यों, स्टार्टिंग में तो खेती कर सकते थे, इनका उदय हुआ क्यों? तो सिर्फ खेती से नहीं चल सकता था ना, सिर्फ खेती करके आपका तो शरीर ढकेगा नहीं, उसके लिए कपड़े की जरूरत है तो कपड़े का शुरुआत करोगे। शिल्प उत्पादन आपको बर्तन की जरूरत है तो शिल्प की जरूरत पड़ेगी, पत्थर की जरूरत है, कई अलग अलग तरीके के। आज आपके पास चीनी मिट्टी के अलग अलग तरह के डिनर सेट आते हैं, पर स्टार्टिंग में तो शिल्प के ही हमें ज़्यादातर बर्तन और बाकी चीज़ें देखने के लिए मिल जाती थी। तो किस तरीके से उनका इंपॉर्टेंस पड़ा, किस तरह से उनकी जरूरत पड़ी, जिसके बेसिस पे शिल्प वर्गों का उदय हुआ, ये आपको यहाँ पे बताना होता है। गैर कृषि उत्पादन का विकास किस प्रकार से हुआ, रीजन क्या था गैर कृषि उत्पादन का विकास का, ये भी आपको यहाँ पे डिफाइन करना होता है। गैर कृषि उत्पादन के अंदर में क्या जाता है, तो कपड़ा उद्योग आ गया, शिल्प उत्पादन आ गया, ये गैर कृषि उत्पादन के अंदर में शामिल किया जाता है। ऐसा उत्पादन जो कृषि के अलावा होता हो उसको हम गैर कृषि उत्पादन बोलते हैं। कृषि के अलावा जो भी उत्पादन है उसको हम गैर कृषि उत्पादन बोलते हैं, ठीक है। अगला जो टॉपिक आता है गैर कृषि उत्पादन का जो चैप्टर है ना, इसके अंदर में से एक टॉपिक बनकर आना तो बनता है बनता है कई बार एग्जाम में, तो उसको आप जरूर पढ़ के जाइएगा। अगला जो चैप्टर आता है चैप्टर नंबर नाइनटीन उन्नीस, जहां पे हम बात करेंगे कर प्रणाली के बारे में, जो टैक्स सिस्टम था कर प्रणाली, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है। कर प्रणाली के अंदर में तीन टॉपिक आते हैं। पहला टॉपिक आपका रहता है करों का इस्लामिक सिद्धांत, ठीक है। जो इस्लामिक सिद्धांत है उसको ले उनको लेकर करों को लेकर क्या मानते हैं, वो टैक्स सिस्टम को लेकर क्या उनकी आइडियोलॉजी है, इसको लेकर एक टॉपिक बन जाता है। दूसरा टॉपिक यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है दक्कन में मुगल राजस्व प्रणाली के बारे में, ठीक है। दक्कन जो क्षेत्र है वहां पे मुगल राजस्व प्रणाली किस प्रकार की रही थी उसके बारे में यहाँ पे टॉपिक आ जाता है। तीसरा टॉपिक यहाँ पे रहता है दक्षिण भारत के अंदर में भूकर और अन्य कर, अलग अलग तरह के जो कर लगाए जाते थे या जमीनों के ऊपर में जो भूकर लगाया जाता था वो किस प्रकार का था दक्षिण भारत के अंदर में, ये बताना है। ये जो पूरा करों को अगर आप देखोगे।
सॉरी, यहाँ पे आगे स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप करों का इस्लामिक सिद्धांत को देखोगे तो करों का इस्लामिक सिद्धांत के अंदर में क्या आता है कि जो जो इस्लामिक शासक आए ना, उनके द्वारा कर किस प्रकार से लगाए जाते थे, गैर हिंदुओं पे, गैर मुस्लिमों पे, सॉरी गैर मुस्लिमों पे जजिया कर लगाया जाता था, ठीक है। अलग अलग तरीके से अलग अलग लोगों पे अलग अलग तरह के कर लगाए जाते थे। इसका रीजन क्या होता था कि राजस्व में बढ़ोतरी हो सके, जो उनका भंडार गृह है ना पैसों का, उसके अंदर में बढ़ोतरी हो सके, इसके लिए अलग अलग तरह से करों का उपयोग किया जाता था। दक्कन क्षेत्र के अंदर में मुगल के द्वारा राजस्व प्रणाली किस प्रकार से अपनाई गई, कौन से कर लगाए जाते थे, दक्षिण भारत के अंदर में भूकर व्यवस्था किस प्रकार की थी या फिर अन्य कर व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये चीजें यहाँ पे पूछी जाती है और यही आपके एग्जाम में आने वाला है। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अंडरलाइन करके चलना है। चैप्टर नंबर ट्वेंटी, जहां पे हम बात करते हैं मध्यकालीन भारत के अंदर में शहरीकरण केंद्र के बारे में। जो मध्यकालीन भारत है उसका शहरीकरण केंद्र किस प्रकार का था, तो यहाँ पे हम बात करते हैं कस्बों के बारे में, नगरों के बारे में, बंदरगाहों के बारे में, ठीक है। मध्यकाल के नगरों के प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार का था, तो दो टॉपिक यहाँ पे बनकर आता है। मध्यकालीन भारत के शहरीकरण केंद्र की अगर बात करें तो सबसे पहले शहर ऐसे नहीं बसता, शहर को बसने से पहले वहां पे गांव बनना पड़ता है, गांव को ग्राम बनना पड़ता है, गांव से कस्बा होता है, नगर होता है, फिर जाकर वो शहर के तौर पे स्थापित होता है, ठीक है। एक बार में शहर डायरेक्टली नहीं बस जाता है, उसको धीरे धीरे समय के साथ में परिवर्तन करना पड़ता है। जिस जगह पे मेरा घर है बना हुआ, आज से पंद्रह साल पहले ये भी गाँव का क्षेत्र था, आसपास में खेती होती थी, इस तरह का इन्वायरमेंट था, ऐसा लगे कि गाँव में घूम रहे हो। पर धीरे धीरे समय के साथ में जो सीमेंट है और बदरपुर है, रोड़ी है, उसने जगह लिया और आज वो नगर के तौर पे स्थापित है। दिल्ली के अंदर में एक प्रॉपर एरिया है, ठीक है, जो एक शहर के तौर पे देखा जाता है। पर वही कुछ समय पहले अगर मैं जब आया था, पाँच दस साल पंद्रह साल पहले, तो पंद्रह साल पहले ऐसा लग रहा था कि गाँव में हूँ, बिहार से वापस एक नए बिहार में आ गया, ठीक है, डिस्टेंस है करके, तो ज़्यादा कुछ डिफरेंस हमें देखने के लिए नहीं मिलता था, ठीक है। पर आज समय के साथ में उसमें परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। तो किस तरह से कस्बे, नगर और बंदरगाहों का निर्माण हुआ, शहरीकरण के तौर किस तरह से बढ़े, नगरों का प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार से था, किस प्रकार से रेगुलेट किया जाता था, ये टॉपिक आपका आता है। चैप्टर नंबर 21, जहां पे हम बात करते हैं आंतरिक और समुद्री व्यापार के बारे में। सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में एशियाई व्यापार का जो भारत का योगदान था, एशिया के अंदर में व्यापार का, वो किस प्रकार से रहा होगा, ठीक है, किस तरीके से व्यापार किया जाता होगा, समुद्री व्यापार इंपॉर्टेंट क्यों था। समुद्री देखो अब उस समय, आज के समय में क्या है कि आपके पास ऑप्शन है, ठीक है, आज के समय आपके पास ऑप्शन है कि आप एक जगह से दूसरी जगह आसानी से जा सकते हो, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह आसानी से जा सकते हो, रोड मार्ग का यूज कर सकते हो, सड़क मार्ग का उपयोग कर सकते हो। सड़क मार्ग का उपयोग करने के लिए हाईवे, नेशनल हाईवे, अलग अलग तरह के इंटरनेशनल हाईवे बनाए जा रहे हैं, रोड बनाए जा रहे हैं, बहुत तरीके से मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण किया जा रहा है। पर उस समय पे ये चीज़ें नहीं थी। तो उस समय पे जो पूरी डिपेंडेंसी थी ना, कहीं ना कहीं जल मार्गों के ऊपर ही थी, समुद्री व्यापार के ऊपर में ही थी। और समुद्री व्यापार के थ्रू ही अपना जो रिचबिलिटी थी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने की, वो ईजी हो सकता था। तो यहाँ पे समुद्री मार्ग का, समुद्री व्यापार का इंपॉर्टेंस क्या है और भारत का योगदान क्या रहा, ये आपको बताना होगा। ठीक है, जैसे रोम व्यापार के बारे में ऊपर हमने एक टॉपिक आया था, हमने पढ़ा, उसके बारे में हमने बात किया। तो रोम व्यापार क्या चलकर आए थे यहाँ तक? बिल्कुल भी नहीं भैया, वो समुद्री मार्ग का उपयोग किया, अलग अलग तरीके से उपयोग किया, ईस्ट इंडिया कंपनी आया, बाकी आए। तो समुद्री मार्ग का इंपॉर्टेंस क्या था वो आपको बताना पड़ेगा। ठीक है, चैप्टर नंबर 22 जहां पे हम बात करते हैं व्यावसायिक गतिविधियों और मुद्रा व्यवस्था के बारे में। मुगल काल के अंदर में मुद्रा का विस्तार किस प्रकार से हुआ, मुद्रा व्यवस्था किस प्रकार की थी, ठीक है, ये आपको बताना होगा। मुद्रा व्यवस्था मतलब क्या, जो पैसे का लेन देन होता है, छपता है पैसे, आरबीआई छापता है या गवर्नमेंट छापती है, ठीक है, जो सिक्के उक्के होते हैं गवर्नमेंट के द्वारा छापी जाती है, आरबीआई के द्वारा छापा जाता है नोट को। तो मुद्रा व्यवस्था है क्या? 2000 के नोट अभी बंद किए गए, इससे पहले 500 और 1000 के नोट बंद किए गए थे, डिमोनेटाइजेशन स्टार्ट किया गया था, ठीक है, तो मोनेटाइजेशन डिमोनेटाइजेशन ये स्टार्ट हुआ। तो रीजंस क्या है इन चीज़ों के, किस तरीके से मुद्रा व्यवस्था आगे बढ़ता है, ये तो आधुनिक भारत की मैं बात कर रहा हूँ। तो मुगल कालीन कालीन व्यवस्था के अंदर में मुद्रा का विस्तार किस प्रकार से हुआ, मुद्रा व्यवस्था कायम कैसे हुआ, इन सभी चीज़ों को बताना होगा। इसके अंदर में दूसरा टॉपिक आता है हुंडियों का चलन के बारे में। हुंडी होता क्या है? हुंडी एक तरीके से मान लो, एक तरह से आपका ना लेटर है, हुंडी एक तरह से लेटर है, ठीक है। हुंडी क्या है? लेटर है। Uh, कुछ समय पहले मैं एक जगह काम कर रहा था एज अकाउंटेंट, तो वहाँ पे uh, जो पुराने लोग थे, जो पुराने एज्ड लोग थे, ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं आपको समझाऊँ तो उन्होंने मुझे एक वर्क दिया कि आप ये हुंडी बनवा के ले आओ, ठीक है। हुंडी क्या होता था, एक तरह से प्रमाण पत्र होता था, एक तरह से चलान होता था, ठीक है, एक लेटर होता था जिसके अंदर में लिखा जाता था भैया इतने रुपए आपको देनदारी मेरी बनती है। उसको हमने दिया, वो बंदे ने रख लिया, ठीक है, ट्रांसपोर्ट वाले ने रख लिया और आगे चला गया, उसको आगे दिया, उसने उसको दिया, ऐसे करके ना जैसे एफडी होता है, ठीक है, तो आज आप लोन लेने जा रहे हो ना, तो आप अपना एफडी उसको पकड़ा दो, एफडी के बदले में उसने आपको पैसे दे दिया, ठीक है, एफडी के बदले में पैसे दे दिया, तो एफडी में आपका पहले से ही पैसा है, ठीक है, पर कैश रूप में आपका पैसा यूज नहीं कर रहे हो, वहां पे हुंडी के तौर पे एफडी का यूज किया आपने, एक तरह से आपने प्रमाण दिया कि भैया ये रख ले, लेटर रख ले मेरा, ये प्रमाण पत्र रख ले, ये चलान रख ले और इसके बदले मुझे पैसे दे दे, वो दे देता था, ठीक है। मान लो किसी ने मुझे अपना एफडी दिया कि ये लो यार मेरे एफडी गिरवी रख ले और मुझे इतने पैसे दे दे, मैंने उस बंदे को उतने पैसे दे दिए, उसने मुझे बीस हज़ार की एफडी दी, ठीक है, मैंने उसको पंद्रह हज़ार रुपये उठा के दे दिए, ठीक है, बीस हज़ार की उसने एफडी दी और पंद्रह हज़ार रुपये मैंने उसको दे दिए कि ले पंद्रह हज़ार रुपये ले ले, और एफडी के बदले में एक तरह से गिरवी रख दिया उसने मेरे पास। अब मान लो मुझे जरूरत पड़ा, ठीक है, मुझे जरूरत पड़ा पैसे की कि भैया मुझे पैसे चाहिए, अब उस बंदे के पास पैसे हैं नहीं वो दे सके मुझे पंद्रह हज़ार वापस, तो मैंने क्या किया, उस एफडी को बैंक में दे दिया, ठीक है, कि ये लो इस बैंक में आप इस एफडी को ले लो और मुझे इसके बदले में पैसे दे दो। बैंक ने क्या किया, उस एफडी को रखकर मुझे पैसे दे दिया। तो जो पूरा ये जो लेन देन की व्यवस्था थी ना, ये हुंडी व्यवस्था के तौर पे देखी गई, जो मुगल काल के दौरान में भी इंट्रोड्यूस की जाती थी और अभी कुछ समय पहले 15-16 साल पहले अगर आप जाते हो या फिर 10 साल पहले जाते हो तो आपको दिल्ली के अंदर में सदर बाजार के जो लोग थे, पुराने लोग हैं, वो भी हुंडी जैसी व्यवस्था के ऊपर में वर्क करते थे, ठीक है। आज भी कई जगहों पे हुंडियों के ऊपर में वर्क किया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तेईसवां चैप्टर आपका आता है तकनीकी और अर्थव्यवस्था के बारे में। मुगलकालीन युग के अंदर में कृषि तकनीक का विकास किस प्रकार से हुआ, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है कि कृषि तकनीक, और जब तक आपका तकनीक में विकास नहीं होगा ना, आप उस क्षेत्र के अंदर में विकास नहीं कर सकते। तो कृषि तकनीक के अंदर में विकास होने का मतलब क्या था कि नए नए तरह के औजारों का उपयोग करना, ठीक है, कृषि के लिए जो खेती को आसान बनाना, जोतने को आसान बनाना, भूमि को जोतना आसान करना, तो अलग अलग तरह से कृषि का जो विकास हुआ, कृषि तकनीकों के अंदर में विकास हुआ, तो कृषि के उत्पादन में भी विकास देखा जाता है। मुगल काल के अंदर में तोपों का विकास किस प्रकार से हुआ, तकनीकी तौर पर किस प्रकार से तोपों को विकसित किया गया, तोपों का निर्माण क्यों किया गया, किस तरीके से किया गया, ये यहाँ पे बनकर आता है। और इसके अर्थव्यवस्था के अंदर में क्या रोल रहता है। अब देखो, अगर आज हमारी दिल्ली मेट्रो इतनी सक्सेसफुल क्यों है, क्योंकि भैया जो इसका तकनीक है ना बहुत कारगर है, सही तरीके से चल रहा है, लोगों को टाइम से पहुंचा रहा है, व्यवस्था सही है, सुचारू रूप से चलता है, जिसके कारण से वो कारगर है। कारगर होने का सबसे बड़ा रीजन क्या है, तकनीक। हमारे भारतीय रेल इतना डम क्यों है, इतना पीछे क्यों है, इतना पिछड़ा हुआ क्यों है, रीजन इसका क्या है, तकनीक। तकनीकी तौर पे भारतीय रेल भले ही डेढ़ सौ सालों से चल रही हो, पर वो सही तरीके से आगे बढ़ नहीं पाई। डेढ़ सौ साल, सौ साल, पिछहत्तर साल जो भी चल रहा है ना टाइम से, सही तरीके से आगे विकास नहीं कर पाई भारतीय रेल, ठीक है। जिस दौर में अंग्रेज छोड़ के गए थे उससे थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का ही फर्क है, उससे ज़्यादा का फर्क आपको भारतीय रेल के अंदर में देखने के लिए नहीं मिलता है, पर आने वाले चार से पाँच सालों के अंदर में देखने के लिए मिल सकता है। क्योंकि अभी कुछ मैंने एक न्यूज़ देखा था जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू ये कहा गया कि जो भी वेटिंग लिस्ट होता है उसको हम कम करेंगे, नए नए रेल इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, नए नए तरह के टेक्नोलॉजी के साथ में हम रेल को लेकर आने वाले हैं, ट्रेन को लेकर आने वाले हैं, बहुत सारे जो मार्ग हैं वो बनाए जाने वाले हैं, पटरियां बिछाई जाने वाली हैं, तब वो तकनीक का विकास कर रहे हैं। अब अगर विकास होगा ना तो आज से आने वाले दस साल बाद आपको उसके अंदर परिवर्तन भी देखा जाने लगेगा, ठीक है। मेट्रो बना, मेट्रो स्टार्टिंग से ही सक्सेसफुल रहा। रीजन इसका ये था कि वो शुरू से ही वो अपने तकनीक के ऊपर में वर्क किया उन्होंने, शुरू से ही उन्होंने उन चीज़ों के ऊपर में पूरा सही तरीके से वर्क किया और उसको पूरी तरीके से मैनेज किया। वर्क करना या बनाना ईजी नहीं हो, मतलब वो टफ नहीं होता, उसको मैनेज करना टफ होता है, उसको सही तरीके से सुचारू रूप से चलाना टफ होता है। तो उन चीज़ों के ऊपर उन्होंने चलाया, जिसके बाद ये चीज़ें आगे विकास करी। तो तकनीकी तौर पे किस तरह से विकास हुआ इसके बारे में इस चैप्टर के अंदर में बात की जाती है। चैप्टर नंबर 24 जहां पे हम बात करते हैं परिवहन और संचार के बारे में। मध्यकाल में उत्तर भारत के अंदर में संचार व्यवस्था किस प्रकार से था, डाक संचार व्यवस्था किस प्रकार से स्थापित हुआ, ठीक है, जार संता, जा, डाक संचार व्यवस्था का इंपॉर्टेंस क्या होता था और संचार व्यवस्था इंपॉर्टेंट क्या था, ये सारे टॉपिक्स यहाँ पे आपको डिफाइन करने हो। संचार व्यवस्था होती क्या है, एक जगह से दूसरी जगह जो सूचना पहुंचती है ना उसको हम संचार व्यवस्था कहते हैं। आज के समय में जो सबसे ईजीएस्ट तरीका है संचार व्यवस्था का वो है सोशल मीडिया, ठीक है, व्हाट्सएप, ट्विटर, ये सारे सोशल मीडिया, फोन हो गया, टेलीफोन हो गया, न्यूज़ हो गया, ये सारे संचार व्यवस्था के माध्यम के तौर पे हम आज के समय में देखते हैं।
अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 25, जहां पे हम बात करते हैं भारतीय इतिहास में 18वीं शताब्दी। 18वीं शताब्दी के अंदर में भारतीय इतिहास का दौर किस प्रकार से रहा, तो इसमें तीन टॉपिक आते हैं। मुगल काल की अवनति के बारे में, एक ऐसा टाइम पीरियड था 18वीं शताब्दी जहां से मुगल काल जो था वो नीचे गिरने लगा, ठीक है, मुगल काल अपने पतन की ओर बढ़ा। तो यहाँ पे क्वेश्चन भी बनकर आता है, एमएसआई 4 के अंदर में आपने पढ़ा था कि मुगल काल का पतन किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन भी बनकर आ जाता है। तो अब उन्नति किस प्रकार से मुगल काल की हुई, ये एक टॉपिक रहता है इसके अंदर में। अट्ठा दूसरा टॉपिक यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 18वीं शताब्दी के अंदर में भारतीय अर्थव्यवस्था का विश्लेषण। अब जब मुगल काल का पतन हो रहा है तो उस समय पे अर्थ भारतीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार से रही होगी, भारतीय अर्थव्यवस्था का दौर किस प्रकार से रहा होगा, विकास कर रहा है किस तरह से, क्या चीज है, उसका विश्लेषण करना है 18वीं शताब्दी के अंदर में, क्योंकि जो टाइम पीरियड है ना, इस टाइम पीरियड पे मुगल का काल का अंत हो रहा है, मुगल काल अपने पतन की ओर बढ़ रहा है, तो क्या रहा उसको आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। पतन का कई सारे कारण है जो आपको मैंने ऑलरेडी ऑलरेडी कई सारे वीडियोस में बता रखा है, तो वहां पे आप जाकर उसको देख सकते हो, जिससे आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तीसरा टॉपिक इसके अंदर में आता है जमींदारी प्रथा के बारे में, मनसबदारी प्रथा के बारे में, जमींदार, जोतदार, तालुकदार, जजमानी व्यवस्था, निराउद्योगीकरण के बारे में आ जाता है यहाँ पे कुछ टॉपिक्स। ये जितने भी टॉपिक मैंने आपको बताया ना, ये सारे टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के ऊपर में कई बार बन के आते हैं। कई बार पर्टिकुलर इन टॉपिक के बेसिस पे मेन क्वेश्चन भी, प्राइम क्वेश्चन भी बनकर आता है। जैसे जमींदारी प्रथा क्या है या मनसबदारी व्यवस्था क्या है, ठीक है, जमींदार क्या होता है, जोतदार क्या होता है, तालुकदार क्या होता है, जजमानी व्यवस्था क्या है। लास्ट ईयर जजमानी व्यवस्था वाला क्वेश्चन भी आ रखा था, आपने पंडित जी से सुना होगा ये जजमान, वो जजमान, जजमान, जजमानी व्यवस्था, जो पंडित जी जिसके घर में पूजा कर रहे हैं ना, और जो पूरा लेन देन जो उनका संबंध स्थापित हुआ ना, जो पंडित जी के द्वारा जजमान बोला जाता है, उसी को हम जजमानी व्यवस्था बोलते हैं। निराधुनिकीकरण क्या होता है, औद्योगिकरण मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन, और इसको डी इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब उसका औद्योगिकरण का विरोध करना, ये यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो किस तरीके से अठारहवीं शताब्दी का दौर रहा भारतीय इतिहास के अंदर में, ये आपको बताना होगा। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये वाला चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। चैप्टर नंबर 26 जहां पे हम बात करते हैं व्यापार, व्यापारी और बाजार के बारे में। अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस का जो दौर रहा, अठारह सौ सत्तावन के अंदर में ही हमारा पहला स्वतंत्रता क्रांति रहा और उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में ही हमारा भारत आजाद हुआ। तो जो पूरा सौ साल के अंदर में व्यापारी और बाजार व्यवस्था किस प्रकार का रहा भारत के अंदर में, ये आपको बताना है। सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के अंदर में भारत का व्यापार और उसकी व्यवस्था, जो बाजार व्यवस्था है, व्यापार व्यवस्था है, वो आपको एक्सप्लेन करना है। चैप्टर नंबर 27 जहां पे हम बात करते हैं उपनिवेशवाद और व्यापार अठारह सौ सत्तावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बारे में, ठीक है। उपनिवेशवाद होता क्या है और उपनिवेश के बाद के दौरान में व्यापारी व्यवस्था किस प्रकार से रही, तो दो टॉपिक यहाँ पे आते हैं। पहला टॉपिक रहता है उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारतीय व्यापारिक अर्थव्यवस्था के बारे में। उन्नीसवीं शताब्दी का जब टाइम पीरियड शुरू होता है, जो बीच का पूरा टाइम पीरियड रहता है, उसके अंतर्गत भारतीय व्यापारिक अर्थव्यवस्था किस प्रकार से ग्रो कर रही थी, क्या चीजें चल रही थी भारतीय व्यापार के अंदर में, ये आपको यहाँ पे बताना है। दूसरा टॉपिक यहाँ पे आता है भारतीय बाजार में व्यापारिक व्यापारियों पर रेलवे के प्रभाव। अभी एक ऐसा टाइम पीरियड शुरू हो चुका था जहां पे भारतीय रेल का निर्माण किया जा रहा था, ठीक है। भारतीय रेल जो था वो अपने चरम पर था, वो विकास कर रहा था। तो क्या दौर रहा, किस तरीके से विकास रहा, भारतीयों के जो व्यापारी थे, व्यापारियों के ऊपर में किस प्रकार से प्रभाव पड़ा। व्यापारियों से व्यापारियों के लिए प्रभाव इस तरह से देखा जाता है कि रेल बनने से जो यातायात संचार था वो ईजी हो गया, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना आसान हुआ, एक जगह से दूसरी जगह माल को पहुंचाना आसान हुआ। पहले मुझे याद है कि जो मेरे नाना जी थे, तो जब मेरा जन्म हुआ तो उसके कुछ टाइम बाद मुझे मतलब जो याद है, मिर्ची मिर्ची की खेती की जाती थी हमारे घर में। तो मिर्ची की खेती को रात में उसको पैरों से दबाकर उसको चौला किया जाता था, जिससे मिर्ची की जो क्वालिटी हो ना इन्हेंस हो सके, बढ़ सके और अच्छे तरीके से दिखे। ऐसा ना हो कि छोटी छोटी मिर्ची दिखे, बौनी सी मिर्ची दिखे। जितनी ज़्यादा बड़ी मिर्ची होगी, जितनी ज़्यादा चौली मिर्ची होगी, उतना ज़्यादा पैसा मिलेगा। और उसको मतलब ना रात भर उसको पानी छिट छिट के उसको दबाया जाता था, अलग अलग तरीके से हथौड़े से पीटा जाता था, लक्कड़ से पीटा जाता था। और उसके बाद ना बैलगाड़ी पे डालकर कोलकाता लिया जा लेके जाया जाता था, बंगाल लेके जाते थे, ठीक है, हावड़ा लेके जाते थे, बिहार से हावड़ा, ठीक है, पटना से हावड़ा लेके जाते थे उसको व्यापार करने के लिए। और एक बार निकले ना तो पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन उधर ही रह गए, फिर उधर से आए, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा बाजार व्यवस्था चलता था। और आरंभ में अगर आप देखोगे अट्ठारह सौ सत्तावन से पहले का जो दौर रहा उस पर भी यही चीज़ें रहती थी, घोड़े पे बैलगाड़ी पे डालकर एक जगह दूसरी जगह माल को ले जाया जाता था। पर रेल बनने के कारण से क्या हुआ, अंग्रेजों के द्वारा में भले ही उनका अपना स्वार्थ था रेल बनाने के पीछे, पर उसके बाद भारत के अंदर में जो यातायात व्यवस्था तो वो बहुत ज़्यादा सरल हो गया, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना ईजी हो गया, ठीक है। और इसके कारण से जो व्यापारिक गतिविधियां थी उसके अंदर में विकास हमें देखने के लिए भी मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर 28 जहां पे हम बात करते हैं कृषि नीति के बारे में, भू अधिकार के बारे में। कृषि नीति क्या है, भू अधिकार किस प्रकार से है। यहाँ पे तीन टॉपिक आ जाता है आपका। ब्रिटिश भारतीय के द्वारा, सरकार के द्वारा भू नीति किस प्रकार से लागू किया गया, जमीन को लेकर किस प्रकार से रास्ता व्यवस्था या कृषि व्यवस्था के अंदर अंतर्गत नीति किस प्रकार से बनाई गई, भू अधिकार को नीति किस प्रकार से लाई गई, ये आ जाता है। दूसरा क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पे, स्थायी बंदोबस्त को लागू करने का कारण क्या था, किस कारण से स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया और प्रभाव क्या था। अब देखो बार बार क्या होता था, कृषि के जो टैक्स होते थे ना उसको चेंज करना समय के अनुसार, यार फसल खराब हो गई पैसे हम नहीं दे पाएंगे, कम कर दिया, ठीक है, इस बार फसल अच्छी है चलो टैक्स बढ़ा कर दे दो, ये हो गया। तो बार बार चेंज करना, ये चीजें करना, वो लोगों को इम्पैक्ट कर रहा था और लोगों से ज्यादा अंग्रेजी सरकार को इम्पैक्ट कर रहा था। तो अंग्रेजी सरकार ने एक नई नीति लेकर आई जिसको स्थायी बंदोबस्त बोला गया। स्थायी बंदोबस्त के अंदर में आपका पैदावार हो चाहे ना हो, आप जिंदा हो मर गए, उससे कोई लेना देना नहीं है, एक अमाउंट फिक्स कर दिया गया, ठीक है, कि आपको इतना टैक्स पे करना है, इतना आपको इस नीति के तहत इतना आपको देना है, ठीक है। आप किस तरह से दोगे वो लेना देना नहीं है, आपको वो देना है, तो स्थायी बंदोबस्त ये रहता है। तो इसका कारण क्या था लागू करने का और इसका प्रभाव क्या पड़ा लोगों के ऊपर में, ये आपको बताना है इस टॉपिक के अंदर में। अगला टॉपिक आता है आपका ब्रिटिश कृषि नीति के बारे में। ब्रिटिश सरकार की कृषि नीति किस प्रकार की थी, किस प्रकार से कृषि को लेकर उन्होंने नीतियां बनाई, ये रहता है आपका टॉपिक। चैप्टर नंबर 29 जहां पे हम बात करते हैं वाणिज्यिकरण के स्वरूप के बारे में। वाणिज्यिकरण का स्वरूप है क्या, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम बात करें वाणिज्यिकरण स्वरूप के बारे में, साथ ही साथ यहाँ पे क्वेश्चन आता है वाणिज्यिकरण के अंदर में सैन्यवाद किस प्रकार से है और सामाजिक और आर्थिक प्रभाव किस प्रकार से पड़ता है वाणिज्यिकरण के ऊपर में, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है, चैप्टर इंपॉर्टेंट रहता है, इसको आपको पढ़ना है। वाणिज्यिकरण है क्या, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि व्यापार के अंदर में, कृषि के अंदर में या किसी और क्षेत्र के अंदर में वाणिज्यिकरण का रोल किस प्रकार से रहा, किस प्रकार से वाणिज्यिकरण का विकास हुआ, ये मैंने आपको स्टार्टिंग के अंदर में कृषि का एग्जाम्पल देकर बताया था, ठीक है। अगले चैप्टर के ऊपर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्टीन, जहां पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक भारत के अंदर में वन अर्थव्यवस्था के बारे में। जो जंगल की अर्थव्यवस्था थी ना, जो जंगल की नीति थी, वन नीति थी, वो किस प्रकार की रही। अब देखो ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, अब ब्रिटिश सरकार जब देखी भारत के अंदर में इतने सारे जंगल हैं, इतने सारे पेड़ पौधे हैं, कहा तो जाता है कि उस समय first world war second world war का टाइम पीरियड चल रहा था, तो ब्रिटिश सरकार के अंदर, ब्रिटेन के अंदर में औद्योगिकरण का दौर भी सेम पैरेलल टाइम पे चल रहा था। तो औद्योगिकरण के दौर के कारण से क्या था, वहां पे जितनी ज्यादा ज्यादा जो जंगल थे, पेड़ थे, लकड़ थे, उसकी जरूरत थी विकास करने के लिए, बाकी चीजों की जरूरत थी। और सबसे बड़ी क्या था कि उसका भारत के ऊपर में पूरा आधिपत्य था, तो वो सोच रहा था जितना ज्यादा हो सके ना यहाँ से भारत को लूटा जाए, कंगाल किया जाए। तो उसके लिए वन नीति क्या बनाई गई, वन को लेकर क्या नीति बनाई गई, ये एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है। और इसका इंपैक्ट आदिवासियों के ऊपर में, वनवासियों के ऊपर में क्या पड़ा, वन के अंदर में रहने वाले लोगों के ऊपर में क्या पड़ा, किस तरह से इसका विरोध हुआ, संथालों के ऊपर में क्या पड़ा, ये आपको बताना है, ठीक है। वनवासियों के पारंपरिक अधिकार किस प्रकार से हैं, ब्रिटिश सरकार के द्वारा वन संरक्षण नीति किस प्रकार से बनाया गया, वन को दो तीन पार्टों में बांट दिया गया, जैसे रिजर्व, अनरिजर्व, ठीक है, रेगुलर यूज, इस तरह से अलग अलग तीन दो तीन पार्टों के अंदर में जंगल को बांट दिया गया, जिससे पूरी तरीके से जंगल को सुरक्षित रखा जाए, नाम सुरक्षित रखने के नाम पर उसका यूज किया जा सके, इसके लिए किया गया, ठीक है। और जो जंगल में रहने वाले लोग थे उनके अधिकार किस प्रकार के थे, क्यों उनके साथ में ब्रिटिश सरकार का मतभेद हो रहा था, संघर्ष की स्थिति हमें देखने के लिए मिल जाती है। तो इन सभी टॉपिक को इन सभी एंगल से आपको स्टडी करना है इस चैप्टर के अंदर में, चैप्टर इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चैप्टर नंबर थर्टी वन, जहां पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक भारत के अंदर में जनसंख्यिकी परिवर्तन और कृषि समाज के बारे में। अब देखो औपनिवेशिक भारत की जब हम बात करते हैं तो औपनिवेशिक भारत के अंदर में जो जनसंख्या परिवर्तन है, समय के साथ में अगर आपकी सुविधाएं अच्छी हैं भारत के अंदर में, तो आपका जो जनसंख्या है वो भी बढ़ेगा, ठीक है। लोगों का हेल्थ अच्छा रहेगा तो जनसंख्या बढ़ेगा, अगर लोग हेल्दी नहीं है तो मतलब क्या है, बीमार हुए मर गए, ठीक है, तो जनसंख्या घटेगा। तो औपनिवेशिक काल के दौरान में मृत्यु दर और प्रजनन दर की क्षमता क्या थी, किस प्रकार से ये विकास हो रहा था या घट रहा था, क्या इंपैक्ट रहा लोगों के ऊपर में, ये आपको बताना औपनिवेशिक काल के दौरान में। और औपनिवेशिक काल के दौरान में जनसंख्या वृद्धि किस प्रकार से हुई, ये भी आपको डिफाइन करना है। अब देखो, अंग्रेजी शासक को आप भले ही बोलो कि 200 सालों तक उन्होंने गुलाम बना दिया, भारत को लूट दिया, कंगाल कर दिया, पर कहीं ना कहीं आज जो आप देखते हो भारत की जो स्थिति है उसमें ब्रिटिश सरकार का कहीं ना कहीं रोल है। भारत के अंदर में विश्वविद्यालयों का निर्माण करना, उससे पहले भी भारत के अंदर में थे, शायद अगर ईस्ट इंडिया कंपनी के हम गुलाम नहीं बनते तो भारत आज से कहीं ज़्यादा आगे था, अमेरिका अमेरिका के साथ कहीं ज़्यादा आगे रहता, ठीक है। जो फर्स्ट कंट्री के तौर पे जिसे अमेरिका को माना जाता है, शायद उसका स्थान भारत के पास होता, ठीक है, चीन या बाकी कोई कंट्री आसपास में भी नहीं होता। ये उम्मीद लगाई जाती है भारत से, क्योंकि जो भारत का जो ज्ञान क्षेत्र था वो बहुत विशाल माना जाता है, ठीक है। हिंदी का जो ज्ञान क्षेत्र था, जो लाइब्रेरी थी भारत के अंदर में, जो विश्वविद्यालय थे भारत के अंदर में, अखंड भारत के अंदर में, वो बहुत बड़ा माना जाता है। पर धीरे धीरे समय के साथ में क्या हुआ, जब अरब आक्रमण हुआ, बाकी आक्रमण हुए भारत के ऊपर में, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी आया, तो भारत का खत्म होता चला गया सारी चीजें। तो किस तरीके से जनसंख्या वृद्धि का रोल रहता है, क्या रहा, वो आपको इस चैप्टर के अंदर में बताना है, ठीक है। चैप्टर नंबर 32, अगला चैप्टर, जहां पे हम बात करते हैं जनजातीय समाज के बारे में, औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था के बारे में। यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है कि पूर्व औपनिवेशिक और जनजातीय अर्थव्यवस्था किस प्रकार की है। औपनिवेशिक काल से पहले जो जनजातीय लोग थे, जो जंगल में रहने वाले लोग थे, जनजातीय जो छोटे छोटे आदिवासी समुदाय होते हैं ना, ठीक है, जो जंगलों में रहते हैं, आदिवासी तौर पे रहते हैं, तो जनजातीय समुदाय की अर्थव्यवस्था किस प्रकार की थी, उनकी अर्थव्यवस्था किस प्रकार से विकास कर रही थी, ये आपको बताना है औपनिवेशिक काल से पहले। अब देखो, ऊपर में भी अपने बात किया अर्थव्यवस्था के बारे में, अब यहाँ पे एक पर्टिकुलर एक समुदाय को लेकर हम बात करते हैं, ठीक है, जो आज भी पिछड़ा हुआ है, तो औपनिवेशिक काल के दौरान में या उससे पहले किस प्रकार की उनकी अर्थव्यवस्था रही होगी, ये टॉपिक आ जाता है। अगला टॉपिक आता है चैप्टर नंबर ट्वेंटी, थर्टी थ्री, जिसके अंदर हम बात करते हैं कृषि अर्थव्यवस्था के विकास और ठहराव के प्रश्न के बारे में। कृषि अर्थव्यवस्था का विकास किस प्रकार से हुआ, 1890 से लेकर 1950 के दौरान में भारतीय कृषि उत्पादन का क्षेत्र में विकास किस प्रकार से हो रहा था, किस तरीके से इसके अंदर विकास हुआ, ये आपको एक्सप्लेन करना है। चैप्टर नंबर 34, जहां पे हम बात करते हैं निरा औद्योगिकरण के बारे में, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन के बारे में, जहां पे हम बात करते हैं विभिन्न दृष्टिकोणों को लेकर कि डी इंडस्ट्रियलाइजेशन के जो धारणा है उसको लेकर राष्ट्रवादी धारणा किस प्रकार से है, मार्क्सवादी धारणा किस प्रकार से है, उदारवादी धारणा किस प्रकार से है। पर नॉर्मली जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है राष्ट्रवादी धारणा के ऊपर में पूछा जाता है। अब देखो, औद्योगिकरण मतलब वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन को सपोर्ट करना, निराद्योगिकरण मतलब क्या, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, जहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन का विरोध करना। राष्ट्रवादी जो लोग थे वो अपने राष्ट्र को सर्वोपरि मानते थे। वो मानते थे कि राष्ट्र का विकास करने के लिए हमें संपूर्ण क्षेत्र, कृषि का विकास करना है, बाकी चीज़ों का विकास करना है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ इंडस्ट्रीज का विकास करो, बाकी उन चीज़ों का विकास ना करो तो देश का विकास हो जाएगा। तो उनकी विचारधारा क्या थी, किस तरह की धारणा था और लोगों के ऊपर में क्या प्रभाव पड़ा, ये आपको बताना होगा डी इंडस्ट्रियलाइजेशन के अंदर में। ठीक है, chapter number thirty five, sorry chapter number thirty five जहां पे हम बात करते हैं शिल्प उद्योग और वस्तु लघु स्तरीय उत्पादन के बारे में। देखो आपकी अभी तक मैंने चैप्टर नंबर थर्टी फोर तक करवा दिया, चार चैप्टर और बाकी हैं। ऑलमोस्ट डेढ़ घंटे से ज़्यादा की वीडियो बन चुकी होगी, आई होप सो। और कई बार ना टॉपिक दूर से देखने में इजी लग रहे होते हैं कि यार इतना ही तो करवाना है, सर तो वीडियो बना नहीं रहे, बहुत टाइम हो गया वीडियो नहीं डाल रहे, जल्दी जल्दी नहीं डाल रहे। बट पर्टिकुलर एक एक टॉपिक को फाइंड आउट करना, उसको इकट्ठा करना, फिर उसको इस तरीके से आपको हिंदी में कन्वर्ट करना, ठीक है, इंग्लिश ईजी होता है फिर भी हिंदी टफ ज़्यादा हो जाता है। और दूसरी चीज़ क्या, फिर उसको लेकर आना, वीडियो बनाना, और एक गो में, वन गो में, वन शॉट में, एक बार में वीडियो कंप्लीट बने, अच्छी बने, ठीक है, उसके लिए ट्राई करना बहुत टाइम कंज्यूमिंग वर्क होता है, ठीक है। इससे ज़्यादा ईजी है पाकिस्तान के साथ में बात करना, ये टफ लगता है, ठीक है। आ, मतलब सच में रियली बहुत डिफिकल्ट वर्क हो जाता है, क्योंकि अलग अलग जगह से टॉपिक को फाइंड आउट करना। दस साल के क्वेश्चन पेपर ले रखा है हमने, उसमें से स्टडी कर रहे हैं कि अच्छा ये वाला टॉपिक यहाँ पे रिपीट हो रहा है, इस वाले चैप्टर में से टॉपिक है तो इसको यहाँ पे डालो, इस तरीके से टॉपिक को चेंज करो, शायद ये वाला पैटर्न पहले भी पूछा गया तो ये पैटर्न के हिसाब से सही रहेगा, लोगों तक पहुँच, मतलब बच्चों को समझ में आएगा। तो इस तरीके से फाइंड आउट करना एक अच्छा सा टाइम कंज्यूमिंग वर्क है, तो कई बार टाइम लगता है। डेढ़ घंटे से ज़्यादा की वीडियो हो चुकी है, थोड़े से चैप्टर बाकी है, इसको हम खत्म करते हैं। रिक्वेस्ट यहाँ पे यही रहेगा कि जितने भी टॉपिक मैंने बताया ना, ऑलमोस्ट नाइन्टी से ज़्यादा टॉपिक मैंने पूरे चैप्टर के अंदर बताया, थर्टी नाइन चैप्टर है, नाइन्टी से ज़्यादा टॉपिक है, नाइन्टी से ज़्यादा टॉपिक है, जिसमें से मैंने पंद्रह से बीस टॉपिक तो आपको लाइन अंडरलाइन करवाए कि ये टॉपिक आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो उसको भी स्टडी करें। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या रिक्वेस्ट रहेगा आपके लिए कि प्रीवियस ईयर के जो मैंने लास्ट फाइव ईयर के वीडियो बना रखी है उसको जरूर देखिए, The e nub के ऊपर में आपको फ्री में मिल जाएगा, उसको जाके देख सकते हैं। और The e nub को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नव इन्फो जो हमारा दूसरा चैनल है उसके ऊपर मैं आपको IGNOU से रिलेटेड आपका सारा डिटेल मिलने वाला है, आपका असाइनमेंट एग्जाम से रिलेटेड अपडेट आपको मिलने वाला है, इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है यहाँ पर। तो दोनों चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है। अगर आपको नोट्स चाहिए एमए का तो डायरेक्टली आप गूगल ब्लॉगर पे जा सकते हैं, वहाँ से आप MA History का नोट्स ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के अंदर में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आपको व्हाट्सअप ग्रुप से भी जुड़ना है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा जहाँ से आप व्हाट्सअप ग्रुप से भी जुड़ सकते हो। चलिए कुछ चैप्टर और बचे हुए इसको भी खत्म करते हैं और आगे बढ़ते हैं।
चैप्टर नंबर थर्टी फाइव जहाँ पे हम बात करते हैं शिल्प उद्योग और लघु स्तरीय उत्पादन के बारे में, जहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है अठारहवीं और उन्नीसवीं सदी के अंदर में होने वाले औद्योगिक परिवर्तन को लेकर, ठीक है, कि अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में औद्योगिक परिवर्तन किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से औद्योगिक परिवर्तन का दौर देखा गया। तो इस टाइम पीरियड के अंदर में तकनीकी विकास का दौर था, ठीक है। तकनीकी विकास के कारण से क्या हुआ कि जो औद्योगिकरण का क्षेत्र था ना, उसके अंदर में विकास देखने के लिए मिल जाता है। तो औद्योगिकरण का विकास किस प्रकार से हुआ ये आपको एक्सप्लेन करना होगा। चैप्टर नंबर थर्टी सिक्स जहां में हम बात करते हैं औद्योगिकरण के स्वरूप के बारे में, ठीक है, कि औद्योगिकरण का स्वरूप है क्या। तो उन्नीस सौ से लेकर उन्नीस सौ छियालीस तक का जो पूरा दौर रहा उसके बीच में औद्योगिकरण का स्वरूप किस प्रकार से रहा। आज के समय में मल्टीनेशनल कंपनी भारत के अंदर वर्क करती है, पूरी दुनिया के लोग भारत के अंदर में आके वर्क कर रहे हैं, भारत दूसरे जगह पर जाके व्यापार कर रहा है। तो किस तरह से औद्योगिकरण का स्वरूप बना, इंडस्ट्रीज का स्वरूप किस प्रकार से रहा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो तकनीकी विकास से इस कारण से संभव हुआ, कैसे संभव हुआ, उन्नीस सौ से लेकर उन्नीस सौ छियालीस के दौर को आपको कंप्लीट करना होगा। चैप्टर नंबर थर्टी सेवन जहां पे हम बात करते हैं तकनीकी विज्ञान और साम्राज्य के बारे में। भारत के अंदर में जो विज्ञान क्षेत्र है उसका तकनीकी विकास किस प्रकार से हुआ, तकनीकी क्षेत्र के अंदर में भारतीय विज्ञान का किस प्रकार से विकास हुआ, ये आपको बताना होगा। चैप्टर नंबर थर्टी एट जहां पे हम बात करते हैं नियोजन, नियोजित अर्थव्यवस्था और वैश्वीकरण की ओर बात करते हैं, ग्लोबलाइजेशन की ओर किस तरह से बढ़ा। उन इसमें तीन टॉपिक आते हैं आपके बनकर, जिसमें पहला टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। प्रथम तीन जो पंचवर्षीय योजनाएं थे, देखो भारत सरकार हर बार क्या करती है, नीति आयोग जो पहले योजना आयोग था जिसके द्वारा योजना बनाई जाती थी, जिसका नाम चेंज करके नीति आयोग कर दिया गया। जब भी गवर्नमेंट बनती है ना और एक टोटल प्रपोजल रखा जाता है कि सर इस बार जो हमारी पंचवर्षीय योजना है, जिसका मतलब हुआ पाँच साल के लिए योजना बनाना, प्लानिंग करना, ऐसा योजना बनाना जो पाँच साल तक कायम रह सके रह सके, ठीक है। तो पंचवर्षीय योजना का मतलब क्या है, भारत का आर्थिक विकास उससे क्यों संभव हो सका, ठीक है। तो अलग अलग टाइम पीरियड के अंदर में अलग अलग प्रधानमंत्री के नेतृत्व में जब भी पाँच साल कंप्लीट होते थे तो लघु मतलब लघु पंचवर्षीय योजना होता था और पंचवर्षीय योजना होता था, ठीक है। लघु और दीर्घ दो तीन मतलब अलग अलग तरीके से देखे जाते थे, ठीक है। जो शॉर्ट टाइम पीरियड वाले जो योजना होते थे ना, जिसको कम से कम टाइम के अंदर में कंप्लीट करना है, एक पाँच साल के लिए होता था, जिसमें एस्टिमेट टाइम पीरियड कोई भी योजना लाई गई कि गरीबों की हम भलाई करेंगे, इंडस्ट्रीज खोलेंगे, स्कूल खोलेंगे, ये जो भी चीज़ें कही गई, ठीक है, एजुकेटेड करेंगे लोग को, तो वहाँ पे क्या होता था, उसका टाइम पीरियड सेट किया जाता था कि पाँच वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए, ज़्यादा ज़्यादा बीस साल के लिए, पच्चीस साल के लिए, ठीक है, जिसको हम दीर्घ योजना के तौर पे हम देख के चलते हैं। दीर्घ मतलब लंबे टाइम पीरियड के लिए, लॉन्ग टाइम पीरियड वाले जो प्लानिंग होते थे, तो किस तरीके से उसको इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। साथ ही साथ उन्नीस सौ साठ के दशक में भारतीय अर्थव्यवस्था के समक्ष में कौन सी चुनौतियां थी, जो भारतीय इकोनॉमी थी उसके सामने क्या चुनौतियां बनकर आ रही थी उन्नीस सौ साठ के दशक में। उन्नीस सौ इक्यानवे के दशक में आर्थिक सुधार कौन से किए गए, एलपीजी की नीति जो डॉक्टर मनमोहन सिंह के द्वारा लाया गया उन्नीस सौ इक्यानवे में ही लाया गया, तो किस प्रकार की नीति थी, आर्थिक सुधार की जरूरत क्यों पड़ी, आर्थिक सुधार के इंपैक्ट क्या रहा भारत के ऊपर में, तो इसको पूरा एक्सप्लेन कर सकते हो एलपीजी के ऊपर में, लिबराइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन के ऊपर में।
और उन थर्टी नाइन चैप्टर के अंदर में हम बात करते हैं उदारीकरण और राज्य के राजनीतिक व्यवस्था को लेकर, जिसके अंदर में यहाँ पे टॉपिक जो आता है उदारीकरण की नीति क्या किस प्रकार की है और राजनीतिक अर्थव्यवस्था किस प्रकार का है। इसके अंदर में तीन टॉपिक बनकर आते हैं। 1990 के दशक में आर्थिक सुधार, भारत के अंदर में जो 1990-1991 का जो दौर रहा उस दौर में आर्थिक सुधार किस प्रकार से किया गया, ठीक है। उन्नीस सौ नब्बे उन्नीस सौ इक्यानवे के दौर में आर्थिक सुधार किस प्रकार से हुआ, आर्थिक सुधार की जरूरत क्यों पड़ी उन्नीस सौ नब्बे उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में, तो भारत के अंदर में एक महामंदी का दौर था, पूरे विश्व के अंदर में शीत युद्ध का दौर चल रहा था, ठीक है। जर्मनी का वहां पे विघटन हुआ था, जो उसका मतलब जो दीवार थी, ठीक है, वो खत्म हो रही थी, जर्मनी का एकीकरण की ओर बढ़ रहा था, ठीक है, सोवियत संघ का विघटन हो रहा था, ठीक है। तो जो अलग अलग तरीके से ना विश्व के अंदर में इंपैक्ट देखा जा रहा था, जिसका तरह से हम देख सकते हैं कि विश्व के अंदर में आर्थिक महामंदी का दौर चल रहा था, जिसके बाद भारत के जो डोर थे ना बाहरी व्यापार के, वो खोले गए, बाहरी व्यापार के मार्ग खोले गए, जिसके का जिसके लिए जो श्रेय जाता है डॉक्टर मनमोहन सिंह को माना जाता है। एलपीजी की नीति लाई गई, जिसके अंदर हम बात करते हैं लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन के बारे में हम बात करते हैं, जिसके बाद भारत का विकास हुआ और आज हम फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनने के लिए सपना देख रहे हैं। फोर ट्रिलियन का ऑलरेडी हम कंप्लीट कर चुके हैं, कुछ टाइम के अंदर में फाइव ट्रिलियन भी कंप्लीट कर लेंगे। उम्मीद है कि जो आने वाला इलेक्शन है ना दो हज़ार चौबीस का, उससे पहले पहले हो सके तो फाइव ट्रिलियन भी बन जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं रहेगी आज के समय में भारत के लिए। अगला टॉपिक इसके अंदर में आता है नव उदारवादी के द्वारा जो आर्थिक सुधार की विचारधारा थी उसके अंदर में क्या सुझाए गए, क्या मानना था नव उदारवादियों के द्वारा में, ठीक है, ये आपको एक्सप्लेन करना है। इसके अंदर में अगला टॉपिक आपको देखने के लिए मिल जाता है भारतीय अर्थव्यवस्था के ऊपर में उदारीकरण के प्रभाव। जो भारतीय इकोनॉमी है उसको लेकर उदारीकरण के जो प्रभाव है वो क्या रहे, भारत उदारीकरण की आइडियोलॉजी क्या थी, ये आपको एक्सप्लेन करना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने टोटल थर्टी नाइन चैप्टर्स के बारे में बात किया। जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको बताए वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, आपको सभी टॉपिक के ऊपर में थोड़ा थोड़ा टाइम देना है। जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिसको मैंने अलग से अंडरलाइन कर रखा है उस टॉपिक को अलग से आप देखें, थोड़ा टाइम निकाल कर देखें जिससे आप स्टडी कर सकें। आपको अगर आप अब एग्जाम के लिए स्टडी कर रहे हो तो कहाँ से स्टडी कर सकते हो, तो सबसे बेस्ट चीज़ ये रहेगा कि अभी IGNOU से आप मत पढ़ो, IGNOU की बुक से मत पढ़ो, क्योंकि वो बुक उन स्टूडेंट्स के लिए बेटर रहते हैं जो स्टार्टिंग से पढ़ते हुए आ रहे हैं। अगर आपने स्टार्टिंग से नहीं फोकस किया है, नहीं पढ़ा है, तो मैं आपको ये प्रेफर करूंगा कि आप नीरज पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं, गुली बाबा की बुक ले सकते हैं, या कोई और प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक जो आपको आसपास में मिल रही है वो ले लें। उसका रीज़न ये रहेगा कि उसमें ईजी लैंग्वेज का उपयोग किया गया है जिससे आपको ईजिली समझ में आएगा। तो आप तो ये बोल, आपके माइंड में ये भी आएगा सर ईजी लैंग्वेज है तो, तो वही बेनिफिट है आपको लेने में। बेनिफिट नहीं रहता, ईजी लैंग्वेज वाले में प्रॉब्लम ये रहती है, कि कई बार एग्जामिनर जो होता है, जो चेक करता है, तो वो ये चेक करता है कि हिस्ट्री का लैंग्वेज यूज़ किया गया है या नहीं किया गया है। हिस्ट्री का खुद का अपना एक वैल्यू है, उसका खुद का अपना एक लैंग्वेज है। अगर आप उस लैंग्वेज में नहीं लिख रहे हो तो मतलब आप गलत लिख रहे हो, ठीक है, ये भी देखा जाता है। तो जब आप आंसर लिखते हो ना तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है। तो अभी इस टाइम पर मैं ये बोलूँगा कि नीरज या गोली बाबा से ले लें, जो जिससे आप स्टडी कर पाओगे। पर अगर आप IGNOU की बुक से स्टडी करने के लिए जाते हो तो उसमें आपको बहुत टाइम लगने वाला है, बहुत आपको समय देना पड़ेगा, क्योंकि समझना पड़ेगा आपको, क्योंकि वो लेंथी बुक होती है, अच्छी बुक होती है, यूपीएससी के स्टूडेंट भी उसको प्रेफर करते हैं, बट अभी इस टाइम पे आप नहीं पढ़ पाओगे दस दिन के अंदर में, ठीक है। दूसरी चीज़ ये रहेगी कि आंसर राइटिंग के लिए जब आप जाते हो एग्जाम के अंदर में, जब एग्जाम देने जाओगे तो आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे मेन चीज़ दो चीज़ें होती हैं, आपका टाइम मैनेजमेंट और वर्ड लिमिट। अगर आप टाइम मैनेजमेंट सही से फॉलो करते हो, वर्ड लिमिट को सही से फॉलो करते हो, पूरे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हो, जो पूछा जा रहा है उसको बताते हो, तो आपके अच्छे नंबर बनेंगे बनेंगे, कोई आपको रोक नहीं सकता है। पहला और दूसरा जो क्वेश्चन जब भी आप अटेम्प्ट करोगे उसमें ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आपको लगेगा, तो इसलिए सबसे पहले जो भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर रहे हो उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो जो क्वेश्चन आपको 99% श्योरिटी के साथ में पता है कि ये वाला क्वेश्चन मुझे आता है, ठीक है। अगर आपको डाउट हो कि यार ये वाला करूँ, ये वाला करूँ, ये वाला नहीं आता, ये वाला आता है, तो उसको इस तरह से मत करो। जो क्वेश्चन आपको सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से आता है, जिसका आंसर आपको पता है, सबसे पहले उसको करो, क्योंकि एक मतलब एक पैटर्न होता है माइंड का कि पहले और दूसरे क्वेश्चन के अंदर में सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूम करते हैं हम। उसके बाद का जो क्वेश्चन होता है ना, एक तरह से हमारे पास प्रेशर भी बन जाता है कि भैया अब तो टाइम खत्म हो रहा है, फटाफट करो। तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट के अंदर में बाकी क्वेश्चन हम खत्म करते हैं, पर पहला दूसरा क्वेश्चन के अंदर में ऑलमोस्ट डेढ़ घंटे का टाइम लग जाता है, तो उसको आपको थोड़ा सही से करना होता है, ठीक है। यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूंगा। आप सभी व्यूवर्स से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको The E Nub और नब इन्फो दोनों चैनल को हमें सब्सक्राइब करना है। आपके एक एक लाइक से सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आगे की ओर बढ़ पाते हैं। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.